नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग पॉलिटिकल साइंस की बात कर रहे हैं, यानी कि राजनीति शास्त्र में। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है आपातकाल, यानी कि हम लोग आपातकालीन व्यवस्था के बारे में बात करेंगे आज के हमारे टॉपिक में, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात कर ले आपातकाल के बारे में। तो देखिए यहाँ पे देखिएगा, मैंने कुछ टेबल्स बना करके इसको सजाया है, तो उसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि हम लोग तीन तरीके के आपात की बात करते हैं। तीन तरीके के, एक है तीन सौ बावन, एक है तीन सौ छप्पन और एक है तीन सौ साठ, यानी कि 352, 356 और थ्री सिक्सटी, तीन सौ साठ, ठीक है। तीन तरीके की आपात की बात है यहाँ पे आर्टिकल से, और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, एग्जाम के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, तो इसको भी एक बार ध्यान में आप रखेंगे। ये आपातकालीन जो शक्तियां हैं, ये भी बात मैं आपको बता दूं कि ये राष्ट्रपति की शक्तियां हैं, यानी कि राष्ट्रपति का जो पावर हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, उसी में हम लोग आपातकालीन व्यवस्था के बारे में एक जो छूट गया था हमारा राष्ट्रपति का पावर, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो हम बना रहे हैं वो हर एग्ज़ाम के ध्यान में रखते हुए, चाहे वो आप एसएससी का एग्ज़ाम दे, चाहे रेलवे के एग्ज़ाम दे, या कोई भी स्टेट लेवल एग्जामिनेशन दे, वहाँ से एग्ज़ाम के क्वेश्चन आपके छूटेंगे नहीं। आप previous year question paper solve कर ले, आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि एग्ज़ाम के क्वेश्चन पकड़ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। और ये बात पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से मैं यहाँ के खड़ा होकर बोल रहा हूँ कि कोई भी एग्जामिनेशन की आप तैयारी करते हो, आपको एग्ज़ाम का क्वेश्चन नहीं छूटेगा जिस टॉपिक को हम आपको बता देंगे उस टॉपिक से। हाँ, अगर कुछ घुमा करके क्वेश्चन अगर पूछता है तो वो डिपेंड करता है कि हम कितने तैयार हैं किसी पार्टिकुलर टॉपिक को लेकर, लेकिन फैक्ट वाइज और कंसेप्चुअली हम आपको कोशिश करेंगे कि पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन दे। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे आपातकालीन व्यवस्था के बारे में, जिसमें हमने आर्टिकल के बारे में बात किया, जिसमें आपने देखा आर्टिकल को लेकर के कि हम तीन आर्टिकल की बात किए हैं, ठीक है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। अब हम क्या करते हैं कि एक एक आर्टिकल को आपको समझाते हुए चलते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा कि ये राष्ट्रपति की शक्तियां होती हैं आपातकाल लगाने का। सबसे पहला आर्टिकल हमारा है, सबसे पहला नाम के ऊपर बात करते हैं कि नाम क्या है, यानी कि आ, क्या क्या नाम से जानते हैं इनको हम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले इसको जानते हैं हम नेशनल इमरजेंसी, यानी राष्ट्रीय आपात के नाम से नेशनल इमरजेंसी इसको कहा जाता है। तीन सौ छप्पन को कहा जाता है राष्ट्रपति शासन, यानी कि प्रेसिडेंट रूल कहा जाता है तीन सौ छप्पन को, और फाइनेंशियल इमरजेंसी वित्तीय आपात कहा जाता है तीन सौ साठ को। तो ये आर्टिकल और इसके नाम, इसी से क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछे हैं। तीन सौ बावन क्या है, देखो इसको याद रखना बड़ा आसान है कि यहाँ पे मैं ऐसे कर दिया तो ये चार का एक बनाता है पेयर, यहाँ भी चार का पेयर बनाता है, यानी कि तीन सौ बावन, छप्पन, साठ, फिफ्टी टू, फिफ्टी सिक्स, सिक्सटी। ये चार चार के पेड़ से अगर आप याद रखेंगे ना तो आपको ये याद रह जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से याद रह जाएगा और ये बहुत मुश्किल भी नहीं है। और एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है तो यहाँ पे एक अटेंशन भी अपने आप बन जाता है, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में आप रखेंगे। चलिए हम लोग नाम के बारे में बात कर लिए, नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात। ये नाम को लेकर के बहुत परेशान नहीं होंगे। अभी मैंने दो बार ही दोहरा दिया है, पूरे आपातकाल पढ़ाते हुए पता नहीं कितने बार दोहराया जाएगा, तो ऑटोमेटिक आपके माइंड में ये जाकर के क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा, तो इसको लेकर के बिल्कुल भी परेशान आप नहीं होंगे। अब हम बात करते हैं आगे कि ये जो व्यवस्था है शासन का, यानी कि राष्ट्रपति शासन का या राष्ट्रीय आपात का या फाइनेंशियल आपात का, इसका आधार क्या है, यानी कि किस आधार पे हम इसको लगाएंगे। एक बार देखिएगा, यहाँ पे हम लोगों ने कुछ पॉइंट्स को रखा है जिसके हिसाब से हम यहाँ पे, जिसके अकॉर्डिंग इसको हम पढ़ते हैं। तो ये एग्जाम के क्वेश्चन के हिसाब से यहाँ पे सजाया है और ये एग्जाम के आंसर के हिसाब से सजाया हुआ, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले एग्जाम का क्वेश्चन है कि आधार क्या है, किस आधार पे आप लगाएंगे क्या नेशनल इमरजेंसी। हम एक एक करके बात करेंगे आपसे, एक एक करके किस आधार पे लगाएंगे आप नेशनल इमरजेंसी। तो सबसे पहला हमारा आधार होगा वॉर, एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रिवेलियन, यानी युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह। इस आधार पे हम नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं। क्या नेशनल इमरजेंसी को पूरे भारत में लगाया जा सकता है या भारत के किसी क्षेत्र में? तो यहाँ पे दोनों बात है, यानी कि हम इसे पूरे भारत में लगा सकते हैं या भारत के किसी क्षेत्र में लगा सकते हैं नेशनल इमरजेंसी को। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि पूरे भारत में लगा सकते हैं या भारत के किसी क्षेत्र में लगा सकते हैं नेशनल इमरजेंसी। आधार क्या बताया हमने, वॉर हो, एक्सटर्नल एग्रेशन हो और आर्म्ड रिवेलियन हो। अब यहां से एग्जाम के क्वेश्चन मैं आपको थोड़ा सा सॉल्व करते हुए चलता हूं, मैं कुछ कुछ बातें आपको बताते हुए चलूंगा, ध्यान रखिएगा। सबसे पहला पॉइंट क्या है कि इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, ठीक है, ठीक है, इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, इंदिरा गांधी जी की सरकार, और इंदिरा गांधी जी की सरकार ने एक इमरजेंसी लगाया था 1975 में, 1975 में एक इमरजेंसी लगाया था, नेशनल इमरजेंसी। ठीक है, मैं यहाँ पे कुछ बातें आपको बता दूं। नेशनल इमरजेंसी लगाया था इंदिरा गांधी जी की सरकार ने 1975 में, और उस समय जो उनका आधार था, बेस था, वो था इंटरनल डिस्टरबेंस। इंटरनल डिस्टरबेंस उनका आधार था इमरजेंसी लगाने का, यानी कि आंतरिक आपात, इसको सॉरी आंतरिक गड़बड़ी, आंतरिक गड़बड़ी था, ठीक है, आ, लगाने का। तो आंतरिक गड़बड़ी के आधार पे यहाँ पे लगाया गया था क्या, आ, आ, नेशनल इमरजेंसी, कब? 1975 में। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बारी बना है, वीवीआई है, कई बारी बना है। अब पॉइंट यहां से आगे क्या है, एक तो क्वेश्चन हो गया कि इंदिरा गांधी जी ने किस आधार पर लगाया था, तो आंतरिक गड़बड़ी के आधार पे। या क्वेश्चन ये बन सकता है कि आंतरिक गड़बड़ी के आधार पे इमरजेंसी कब लगाया गया था, तो 1975 में, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। अब पॉइंट यहां पर एग्जाम का एक और बनता है, और जो आपकी इंफॉर्मेशन के लिए उसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा कि चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा, देखो मैंने सिर्फ दो बातें लिखी है, ध्यान रखिएगा, 44 और 1978, ये दो बातें का मतलब क्या होता है, चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो 44 अमेंडमेंट के द्वारा क्या किया गया कि आंतरिक गड़बड़ी शब्द जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन में था उसको हटा दिया गया, यानी कि इसको खत्म कर दिया गया आंतरिक गड़बड़ी को, और उसके जगह पे क्या लगा दिया गया, उसके जगह पे सशस्त्र विद्रोह लगा दिया गया, यानी आर्म्ड रिवेलियन को ऐड कर दिया गया, आर्म्ड रिवेलियन, ठीक है। तो इसको क्या कर दिया गया, इसको ऐड किया गया, इसको, ठीक है, इसको ऐड कर दिया गया और इसको रिमूव कर दिया गया, मैंने क्रॉस कर दिया। तो इसलिए जब आप पढ़ते हैं 352 के आधार को, तो आप वहां क्या पढ़ते हैं कि वॉर होगा, एक्सटर्नल एग्रेशन होगा और इंटरनल सॉरी आर्म्ड रिवेलियन होगा, इंटरनल डिस्टर्बेंस नहीं होगा। अभी जो आप पढ़ते हैं, क्योंकि इंदिरा गांधी जी ने इस आधार पर लगाया था और 1978 में 1978 में इंदिरा गांधी जी थोड़ी समय के लिए जेल भी गई थी और उनकी सरकार गिर गई थी, जनता पार्टी की सरकार बनी थी, मैं पूरी बात बता देता हूं, जनता पार्टी की सरकार बनी थी और मोरारजी देसाई उसके प्रधानमंत्री थे और उन्होंने एक अमेंडमेंट लाया जिसको 44 अमेंडमेंट एक्ट 1978 कहते हैं। इसे बहुत सारे चीज़ों को जोड़ा गया था, ये बात है, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट था कि आर्म्ड रिवेलियन को जो है ना आंतरिक गड़बड़ी के जगह पर रख दिया गया था, आंतरिक गड़बड़ी को हटा दिया गया था। तो ये बात आप समझिएगा कि जो आप आधार पढ़ते हैं यहाँ पे कि सशस्त्र विद्रोह, इसके जगह पे क्या था, इंटरनल डिस्टरबेंस था, जो बात हमने वहां पे बता दिया है। तो आप प्लीज अपने कॉपी में कुछ कुछ पेन चलाते हुए भी रखेंगे, क्योंकि आपको पीडीएफ में यही मिल जाएगा और जब आप जो मैं बता रहा हूं उसको अगर पेन चलाएंगे तो इन्फॉर्मेशन बहुत हो जाएगा। मैं आपको बता देता हूं, जो मैं पढ़ा रहा हूं ना, बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से एक अलग लेवल पे, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो नेशनल इमरजेंसी का आधार आपको समझ में आ गया। अब पॉइंट यहां पर यह है कि थोड़ा सा मैं आगे बढ़ जाता हूं, फिर मैं इस इमरजेंसी की तरफ चलूंगा। थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं तो नेशनल इमरजेंसी को अभी तक कितने बार लगाया जा चुका है, एक एक ब्लॉक को हम कंप्लीट करते हुए चल रहे हैं, एक एक ब्लॉक को। नेशनल इमरजेंसी को अभी तक कितने बार लगाया जा चुका है, तो आप ध्यान दे रहे होंगे कि ये तीन बारी लगाया जा चुका है अभी तक, तीन बारी। यहाँ पे देखो मैंने क्वेश्चन क्या बनाया एग्जाम का, कितने बार लगाया गया है, नोट ऑफ इंट्रोगेशन, ठीक है। तो तीन बारी, कब कब, 1962, आधार क्या था, यानी कि किस आधार पर लगाया गया, तो वॉर के और एक्सटर्नल एग्रेशन, यानी कि चाइना ने हमारे ऊपर लड़ाई थोप दिया था।
1971 इंडिया पाक वार, ये भी हमारे ऊपर एक लड़ाई का कारण था 1971 और 1975 इंटरनल डिस्टर्बेंस, और चूंकि एग्जाम का क्वेश्चन बनता है और वीवीआई है जो कि मैंने आपको समझाया, तो 1975 इंटरनल डिस्टर्बेंस के आधार पर लगाया गया। तो अभी तक सिर्फ तीन बार ही हमारे यहाँ क्या लगाया गया है, नेशनल इमरजेंसी को लगाया गया है। अब ये ब्लॉक हमारा कंप्लीट होता है और ये ब्लॉक अभी बचा हुआ है, तो हम इस ब्लॉक को कंप्लीट किए। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे में, और यहाँ पर भी हम इस ब्लॉक को कंप्लीट करेंगे तभी आगे बढ़ेंगे इस दोनों ब्लॉक को, ठीक है। चलो अब जब दूसरी बात करते हैं, पहला राष्ट्रीय आपात की बात कर ली, अब जब दूसरी बात करते हैं राष्ट्रपति शासन। अच्छा, इस तरीके से टेबल में सजाने से क्या होता है कि सामने में कंपैरिजन भी आपका होते जाता है, तो इसको भी बड़े गौर से समझिएगा। तो राष्ट्रपति शासन है यानी 356, तो राष्ट्रपति शासन के बारे में क्या पॉइंट है कि किस आधार पर लगाया गया, तो राष्ट्रपति शासन का जो आधार है उसको बड़े ध्यान से समझिएगा। लिखा हुआ तो है failure of government, state government. आधार यह है कि अगर राज्य सरकार संवैधानिक नियम कानून के आधार पे, अगर राज्य सरकार संवैधानिक आधार पे शासन चलाने में विफल हो जाए तो वहां पे गवर्नर के अनुशंसा पे राष्ट्रपति राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू कर सकती है। जो बात मैंने पूरा बताया उसको मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर राज्य सरकार संवैधानिक नियमों के आधार पे शासन चलाने में विफल हो जाए तो गवर्नर के अनुशंसा पे राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन लगा सकता है उस राज्य में, ठीक है। और मैंने एक लाइन में क्या लिख लिया है, राज्यों में सरकार की विफलता, यही बात लिखा है, राज्यों में सरकार की विफलता, एक ही लाइन में मैंने ये बात कह दिया, लेकिन पूरा पॉइंट कुछ ऐसा है जो मैंने आपको समझाया है, तो प्लीज बड़ा ध्यान से इसको समझिएगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं कि राज्य में सरकार अच्छे तरीके से शासन नहीं चला रही है। बस समझ में आ गया। अब अगर ये समझ में आ गया है तो अगला पॉइंट यहां पर यह है कि कितने बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है अभी तक अपने यहां, तो बहुत बारी लागू, मतलब कि मेनी टाइम्स, मेनी टाइम्स, बहुत बारी लागू किया गया जा चुका है राष्ट्रपति शासन को हमारे यहां, मेनी टाइम्स। अगर बहुत बार लागू किया जा चुका है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा मेनी टाइम्स, तो एक बात और ध्यान में यहाँ पर रखिएगा कि पहली बार कब लगाया गया और कहाँ, तो पहली बार 1951 में लगाया गया और कहाँ, पंजाब में। तो पहली बार कहाँ कब लगाया गया, 1951 में, और कहाँ, पंजाब में। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बनता है, वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान में रखिएगा कि पहली बार राष्ट्रपति शासन कहाँ लगा था, तो पंजाब में। किस राज्य में लगा था, तो पंजाब में। कब लगा था, तो 1951 में। और अभी तक बहुत बारी, सैकड़ों बारी राष्ट्रपति शासन को लागू किया जा चुका है, इस जो पावर है इसको एक्सरसाइज किया जा चुका है। चूंकि मैं आपको पहले भी बताया था कि राष्ट्रपति के पास पावर तो होते हैं लेकिन वो नाम मात्र के प्रधान है, तो वास्तविक प्रधान कौन है, तो वास्तविक प्रधान हमारे प्रधानमंत्री है। और अगर प्रधानमंत्री हमारे वास्तविक प्रधान है तो ये व्यवस्था भी उन्हीं के हाथों में होता है। वो तो राष्ट्रपति तो सिर्फ प्रधानमंत्री अनुशंसा करते हैं, राष्ट्रपति उसको एग्जीक्यूट करते हैं, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। चलिए अगला बात करते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी। यहां पर दो ब्लॉक समाप्त कर लिया हमने, इस फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात करते हैं। 360 यानी 360 में वित्तीय आपात।
पॉइंट यहाँ पर यह है कि वित्तीय आपात का आधार क्या है, तो बड़ा सिंपल है, अगर देश में फाइनेंशियल कंडीशन चरमरा जाए, अगर देश की वित्तीय स्थिति बहुत गड़बड़ हो जाए तो वित्तीय आपात को लगा सकते हैं राष्ट्रपति। यहाँ पर ध्यान रखिएगा किसके अनुशंसा पे, मंत्रिपरिषद के अनुशंसा पे। ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति जो भी काम करते हैं मंत्रिपरिषद के अनुशंसा पे करते हैं, यानी कि प्रधानमंत्री के अनुशंसा पे करते हैं, उनके सिफारिश पे करते हैं। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए, क्या अभी तक वित्तीय आपात लागू हुआ है? नहीं, अभी तक वित्तीय आपात लागू नहीं हुआ है, अभी तक वित्तीय आपात को लागू नहीं किया गया है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि हमारे देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी अभी तक लागू नहीं हुआ है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, कई बार ही पूछा है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, वीवीआई है। देखो एक एक ब्लॉक और उसके वीवीआई क्वेश्चन हम इसको करते हुए चलते हैं, ये भी वीवीआई है और कितना इंपॉर्टेंट है और कितने सजा करके मैंने इसको बताया है, तो इसको भी आप अपने कॉपी में इस तरीके से सजा के, हालांकि पीडीएफ आपको इसी फॉर्मेट में मिलेगा, बस आप पेन चलाते जाइए वहां पे जहां पे आपको यहाँ पे लिखा हुआ नहीं मिलेगा उस जगह पे, और इसलिए कॉपी लेकर के बैठना जरूरी होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। जब आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, वो ये है कि मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या हो सकता है, मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या हो सकता है आपातकाल का। ठीक है, अब किस आपातकाल का मैक्सिमम ड्यूरेशन हम बता रहे हैं, तो सबसे पहले हम बता रहे हैं तीन सौ बावन का मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या हो सकता है। तो देखो तीन सौ बावन का जो मैक्सिमम ड्यूरेशन होगा वो यहाँ पे देखिए, ठीक है, तीन सौ बावन का मैक्सिमम ड्यूरेशन, और उसको मैं बोर्ड पे समझाता हूँ। तीन सौ छप्पन का भी मैक्सिमम ड्यूरेशन बता दूंगा और तीन सौ साठ का भी मैक्सिमम ड्यूरेशन बता देता हूँ, और लिखा हुआ यहाँ पे है, मैं बोर्ड पे थोड़ा सा समझा देता हूँ, बहुत जरूरी है इसको समझाना बोर्ड के ऊपर में। देखिए जब तीन सौ बावन की बात करें यानी कि नेशनल इमरजेंसी की बात करें तो इसका जो मैक्सिमम ड्यूरेशन है, मैक्सिमम ड्यूरेशन अगर सिर्फ यही क्वेश्चन पूछ दे तो नॉर्मली टिक करके आते हैं कितना, सिक्स मंथ। नॉर्मली हम टिक करके आते हैं सिक्स मंथ, लेकिन ये सिक्स मंथ जो है ना वो एक बार में यानी परमिशन मिलने के बाद है। तो ये कैसे कहानी होता है वो हम बताते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ नो लिमिट। नो लिमिट का मतलब क्या है वो बताता हूँ मैं, ध्यान रखिएगा। मान के चलो कि यहाँ पे वित्तीय आपात को इस डेट को लगा दिया गया, मान के चलो कि एक जनवरी को वित्तीय आपात, sorry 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 finance national emergency को लगा दिया गया, तीन सौ बावन को लगा दिया गया नेशनल इमरजेंसी, ठीक है, तीन सौ बावन को एक जनवरी को लगा दिया गया मान के चलो। तो एक जनवरी को जब लगाए तो यहाँ पे अगली बार ये छह महीने के लिए एक बार में लगेगा, सिक्स मंथ के लिए ये एक बार में लगेगा। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, यानी कि तीस जून तक ये लगा रह जाएगा, तीस जून तक।
फिर अगर आप 30 जून से आगे बढ़ाना चाहते हैं तो पार्लियामेंट से परमिशन ले लीजिए, परमिशन, ठीक है, परमिशन पार्लियामेंट से क्या ले लीजिए, परमिशन ले लीजिए। क्या परमिशन? कि हमको इसको आगे बढ़ाना है, किसको, तीन सौ बावन को, यानी कि नेशनल इमरजेंसी को। तो अगर आप परमिशन ले लिए तो ये आगे बढ़ जाएगा, तो जून में तो क्या हो जाएगा, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी कि फिर 30 दिसंबर तक ये, 31 दिसंबर तक ये लगा रह जाएगा, यानी कि फिर कितना, सिक्स मंथ हो गया। फिर अगर परमिशन ले लिए, यानी कि फिर से यहाँ परमिशन ले लिए तो फिर आगे लगा रह सकता है, कितने दिनों के लिए, सिक्स मंथ के लिए। फिर से परमिशन ले लिए तो फिर आगे रह सकता है, कितने दिनों के लिए, सिक्स मंथ के लिए। तो ये अगर आप पार्लियामेंट से परमिशन लेते रह गए तो ये एक्सटेंड होते रहेगा, पार्लियामेंट परमिशन देते रहेगा और आपका नेशनल इमरजेंसी क्या होगा, एक्सटेंड होते रहेगा। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, छः छः महीने के लिए। तो जब हम क्वेश्चन बनाते हैं ना, और एग्जाम का जो क्वेश्चन होता है तो उसमें कुछ हिडन पार्ट होता है और उसको मैं समझाता हूं, बड़े ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन पूछेगा कि मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या होता है, तो आप क्या टिक करेंगे, मैक्सिमम ड्यूरेशन होता है छह महीने के लिए। आप टिक करेंगे मैक्सिमम ड्यूरेशन होता है छह महीने के लिए, लेकिन वहां पे हिडन पार्ट क्या है, with the permission of parliament, ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर ऐसे नॉर्मली पूछ दिया जाए बिना परमिशन के मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या होता है, तो अनलिमिटेड होता है, मतलब कि आप कितने भी समय के लिए लगा सकते हैं नेशनल इमरजेंसी को, लेकिन एक बार में कितने समय के लिए, तो छह महीने के लिए। ध्यान रखिएगा, एक बार में अधिकतम समय छह महीना और अधिकतम समय कितने भी समय, ध्यान रखिएगा यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है। बस कंडीशन क्या है, पार्लियामेंट से परमिशन आप लेते चले जाए, यही कंडीशन है। ये हो गया आपका तीन सौ बावन। लेकिन यही बात मैं बहुत ऊपर नहीं जाऊंगा, यही बात को तीन सौ छप्पन के साथ मैं करता हूं तो देखो क्या होगा, सॉरी यही बात मैं तीन सौ छप्पन के साथ करता हूं, देखो तीन सौ छप्पन के साथ अगर हम बात करें तो मैक्सिमम ड्यूरेशन, ठीक है, मैक्सिमम ड्यूरेशन यहां पे होगा थ्री, तीन साल के लिए, तीन साल, यानी कि यहां पे जो लो नो लिमिट है यहां तीन साल। कैसे, देखो यहां पे अगर इमरजेंसी लगा और फिर यहां पे इमरजेंसी लग गया तो एक बार में कितने दिनों के लिए, छह महीने के लिए, यानी कि छह महीने वाला कहानी यहां भी चलेगा, छह महीने वाला कहानी यहां भी चलेगा, सिक्स मंथ वाली कहानी बेटा यहां भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, सिक्स मंथ वाली कहानी यहां भी चलेगा कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि एक बार में राष्ट्रपति शासन कितने दिनों के लिए, एक बार में तो छह महीनों के लिए, लेकिन मैक्सिमम ड्यूरेशन कितना है तो तीन साल, यानी कि ये जो गेंद जो टप्पा खा रहा है ना, गेंद जो टप्पा खा रहा है यहाँ पे, ऐसे टप्पा खा रहा है, ऐसे टप्पा खा रहा है और ऐसे टप्पा खा रहा है। अब देखिए, और हर बार पार्लियामेंट से परमिशन ले रहा है, परमिशन परमिशन, यहाँ पे लिख दो P P P P P P P, ठीक है, कितना, एक साल, दो साल, तीन साल, यानी कि तीन साल से ज्यादा, एक साल, दो साल, तीन साल, हर छह महीने के लिए तीन साल तक ही, तीन साल, तीन साल से आगे नहीं होगा। तीन साल के अंदर इलेक्शन करा करके नया राज्य नया जो है ना गवर्नमेंट को आप बना लीजिए, वहां पर राष्ट्रपति शासन तीन साल से ज्यादा नहीं हो सकता। किसी राज्य की बात हो रही है, यानी कि तीन सौ छप्पन की बात हो रही है। लेकिन जब नेशनल इमरजेंसी की बात होती है, तीन सौ बावन की बात होती है, तो वो गेंद जो टप्पा खा रहा है ये अनलिमिटेड टाइम तक टप्पा खाएगा जब तक कि परमिशन मिलते हुए रहेगा। किससे परमिशन मिलते हुए रहेगा? तो पार्लियामेंट से परमिशन मिलते हुए रहेगा, तो अनलिमिटेड टाइम तक टप्पा खाते रहेगा। लेकिन तीन सौ छप्पन के केस में अनलिमिटेड टाइम तक टप्पा नहीं खाएगा, सिर्फ तीन साल तक टप्पा खाएगा, और वो भी एक टप्पा कितने दिनों का होगा? छह महीने का। तीन सौ बावन का एक टप्पा कितने दिनों का होगा? छह महीने का। तो जब मैक्सिमम ड्यूरेशन की बात होता है तो वहां पे एक चीज हिडन होता है एक बार में तो छह महीने। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे प्रॉपर तरीके से और ऑप्शन भी उसी तरीके से बनाए कि मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या होगा राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने का, तो तीन साल होगा और वहां पे अनलिमिटेड होगा। एक बार में मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या होगा? तो एक बार में मैक्सिमम ड्यूरेशन छह महीने का होगा। तो लगता है कि मेरी बात आपको समझ में आ गया होगा मैक्सिमम ड्यूरेशन वाली बात, क्योंकि मुझे इस बोर्ड पे समझाना पड़ा है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन कई बार आया है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि करे क्या। ठीक है, तो करो कुछ नहीं, एक बार में टप्पा खाने का छह महीना, और अगर आ, आ, लंबे समय की बात कर रहा है तो तीन सौ बावन के समय अनलिमिटेड और तीन सौ छप्पन में तीन साल मैक्सिमम ड्यूरेशन, और एक बार में टप्पा खाएगा छह महीने के लिए, यानी कि एक बार में छह महीने के लिए। आगे कैसे बढ़ेगा? With the permission of parliament, parliament के परमिशन से ये क्या हो जाएगा, आगे बढ़ जाएगा। ध्यान में रखिएगा इस बात को। तो मैं इसी बात को बोर्ड पे लिखा हूं, नॉट फिक्स्ड, आप देख रहे हैं कि लिखा हूं क्या, नॉट फिक्स्ड, और निश्चित नहीं है, लेकिन एक छह महीना जरूर ब्रैकेट में, क्यों, एक बार में। फिर यहां पे लिखा हूं नॉट फिक्स्ड, फिक्स्ड नहीं है, लेकिन एक बार में कितना करा, छह महीने, ये भी बात ध्यान में रखिएगा। यहां पे निश्चित नहीं है, तीन सौ साठ के केस में कोई निश्चित नहीं है, ये लगातार लगा हुआ रह सकता है, और छह महीने वाला भी प्रावधान यहाँ पे नहीं है तीन सौ साठ वाले के केस में। इस बात को ध्यान में आप रखेंगे, पक्का ना। आगे बढ़े, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि अनुमति, यानी कि जब पार्लियामेंट से अगर आप परमिशन लेते हैं तो अनुमति क्या है, मतलब उसका क्या परमिशन का क्या वोटिंग सिस्टम है। तो बहुमत जो है ना, तीन सौ बावन के केस में स्पेशल मेजोरिटी है, तीन सौ छप्पन के केस में सिंपल मेजोरिटी है, तीन सौ साठ के केस में मेजोरिटी की जरूरत नहीं है। अब मेजोरिटी की बात आ गई तो मैं फिर से एक बार वापस चलता हूं। देखो जहां मैं वापस जाऊं ना और बोर्ड पे कुछ करूं तो इसका मतलब है कि उसका पीडीएफ नहीं है और उसको आपको अपने कॉपी में लिखना है। तो आप अच्छे तरीके से समझ के वीडियो को रोक करके अच्छे से कॉपी में लिखिएगा, आप लोग परेशान नहीं होंगे, ठीक है। चलो अब हम लोग बात करते हैं मेजोरिटी की। मेजोरिटी यानी बहुमत की बात करते हैं। जब बहुमत की बात करते हैं तो यहां पे आगे मैं आपको बताता हूं क्या है बहुमत की बातें, ध्यान से देखिएगा। दरअसल स्पेशल मेजोरिटी के केस में क्या होता है, स्पेशल मेजोरिटी विशेष बहुमत, ठीक है। स्पेशल मेजोरिटी के केस में क्या होता है कि उपस्थित और वोट देने वालों की संख्या का दो तिहाई, दो तिहाई। अगर एग्जाम्पल के रूप में हम लोग बात करें तो मान के चलो कि अगर लोकसभा में उपस्थिति या राज्यसभा में उपस्थिति है दो सौ चालीस की, राज्यसभा में उपस्थिति 240 की, तो इसको पास करने के लिए कितने बहुमत चाहिए? दो तिहाई, यानी आठ तिरी चौबीस, एक सौ साठ चाहिए। 160 सदस्य जब तक नहीं देंगे वोट तब तक ये पास नहीं होगा स्पेशल मेजोरिटी के केस में। उसी तरीके से आप दूसरे भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, मैं एग्जाम्पल से समझा रहा हूं। लेकिन जब आप सिंपल मेजोरिटी की बात करते हैं ना, सिंपल मेजोरिटी यानी कि साधारण बहुमत की बात करते हैं, स्पेशल मेजोरिटी के दूसरे केसेस भी होते हैं, लेकिन सिंपल तरीके से मैं समझाता हूं। जब सामान्य बहुमत की बात करते हैं तो one by two plus one होता है। इसका मतलब क्या होता है वो समझिए। एक एग्जाम्पल लेता हूं, फिर से 240 को लेता हूं, इसका वन बाई टू है ना, कितना होगा 120, तो 120 प्लस वन यानी कि 121 अगर आ गया तो फिर यहाँ पे पास हो जाएगा। तो सिंपल मेजोरिटी 121, स्पेशल मेजोरिटी 160, यानी कि दो तिहाई, 160 में जोड़िए, दो तिहाई जोड़िए और इसमें हाफ प्लस वन जोड़िए। हाफ प्लस वन इसलिए क्योंकि अगर 120, 100, जैसे 120, 120 हो गया तो दोनों बराबर में आ गया ना, तो एक वोट का पॉइंट समझ रहे हैं ना, तो वो इसलिए हाफ प्लस वन, ठीक है, इस बात को समझिएगा। अगर ऑड आ गया तो, तो ऐसे ही जीत गया, वन की जरूरत नहीं है। अगर ऑड नहीं आ गया, दोनों जो है ना बराबर पे आ गया, तो फिर बात समझ में आ रहा है। मेरी बात को बड़े गौर से समझिएगा, ठीक है, बड़े ध्यान से आप समझेंगे मेरी बात को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो स्पेशल मेजोरिटी की जरूरत है कहां? तीन सौ बावन में। सिंपल मेजोरिटी की जरूरत है कहां? तीन सौ छप्पन में। तीन सौ साठ में मेजोरिटी की जरूरत नहीं है, वो बस कह देगा, वहां पे राष्ट्रपति जी जो है ना फाइनेंशियल इमरजेंसी को लागू कर देंगे। अब बात करते हैं संसद से अनुमति। संसद से अनुमति एक महीने के अंदर, दो महीने के अंदर और दो महीने के अंदर। अब इसको भी मैं बोर्ड पे समझाता हूं, बड़ा ध्यान से समझिएगा। टेबल पे लगा देने का मतलब ये नहीं होता कि मैं बोर्ड पे नहीं समझाऊंगा, ठीक है, पढ़ के पढ़ना नहीं है। देखो संसद से अनुमति, परमिशन, जो परमिशन की बात कर रहे थे ये दो तरीके के परमिशन होते हैं, दो तरीके का, पहले तरीके की परमिशन और दूसरे तरीके की परमिशन। पहले हम दूसरे तरीके की परमिशन की बात कर लेते हैं। पहला जो मैंने बात किया था उसको समझाऊंगा पहले दूसरे। दरअसल यहां पे है क्या, परमिशन की बात है, तो यहां पे ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने इमरजेंसी को लागू कर दिया, मेरी बात को समझिएगा, अगर किसी डेट को मान के चलो कि एक जनवरी को आपने इमरजेंसी को लागू कर दिया, एक जनवरी को इमरजेंसी को लागू कर दिया और पार्लियामेंट से परमिशन नहीं लिया है और इमरजेंसी लागू कर दिया, तो आप शुरुआती दौर की बात हो रही है, तो आप कितने दिनों के अंदर पार्लियामेंट से परमिशन ले लेंगे? मेरी बात गौर से समझिएगा, वहां भी परमिशन की बात हो रही थी, यहां भी परमिशन, और दोनों परमिशन को यहां पे हम आपको बताकर एकदम क्लियर कर दूंगा, एकदम पानी की तरह, ठीक है, डिस्टिल वाटर। तो एक जनवरी को अगर आप इमरजेंसी लागू कर दी है, चाहे कोई भी इमरजेंसी, तो पार्लियामेंट से कितने दिनों के अंदर परमिशन ले लीजिएगा, क्योंकि बिना पार्लियामेंट के परमिशन के लागू किए हैं। तो पहली बार में जब आप इमरजेंसी लागू करते हैं और पार्लियामेंट से परमिशन नहीं लेते हैं, तो वैसे केस में जब तीन सौ बावन की बात करेंगे, तीन की, तो एक महीना में आप परमिशन ले लीजिए, एक महीने में, एक महीने के अंदर, वन मंथ के अंदर आप परमिशन ले लीजिए, वन मंथ के अंदर। लेकिन जब तीन सौ छप्पन की बात करेंगे, 356 की बात करेंगे, तो आप अगर एक जनवरी को लगाए हैं तो आप दो महीने के अंदर परमिशन ले लीजिए, यानी एक जनवरी की बात है तो इकतीस जनवरी, यानी एक फरवरी को, एक फरवरी को आप परमिशन ले लीजिए, नहीं तो एक फरवरी को क्या हो जाएगा, अगर आप परमिशन नहीं लेते हैं तो एक फरवरी को तीन सौ बावन समाप्त हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से जनवरी और फरवरी, एक मार्च को, एक मार्च को तीन सौ छप्पन समाप्त हो जाएगा। दो महीने का समय दिया है आपको, पार्लियामेंट से परमिशन ले लीजिएगा। ये परमिशन कैसा है वो मैं बताता हूं कि देखो मेरी बात गौर से समझना, ये परमिशन ऐसा है कि तुमने लागू कर दिया लेकिन पार्लियामेंट से परमिशन नहीं लिया कि हमने लागू किया है, तो पहली बार की परमिशन है। अब, अब अगला जो दूसरा केस था जो पहले हम समझाए थे वहां पे चलते हैं, ठीक है। अब अगला, अब लागू हो गया है पार्लियामेंट से परमिशन एक महीने और दो महीने के, 360 के केस में भी बताया हूं, 360 के केस में भी आप दो महीने का, यानी एक जनवरी है तो यहाँ पे दो मंथ लिख देता हूं और एक मार्च लिख देता हूं, ठीक है। तो 360 के केस में भी दो महीने का, तो तीन सौ बावन केस में एक महीने के अंदर परमिशन लीजिए, तीन सौ छप्पन के केस में दो महीने के अंदर, तीन सौ साठ के केस में दो महीने के अंदर। अब पहला पॉइंट जो यहाँ पे था, पहला उस वो क्या था, तो पहला ये था कि परमिशन लेकर के, परमिशन ले लिया आपने, आ, सा, आ, क्या बोलते हैं, इमरजेंसी लगा हुआ है, अब क्या, तो अगर आप इमरजेंसी को बढ़ाना चाहते हैं, यहां पर देखो, यहां पे लागू करना, यहां पे, यहां पे देखो लागू करना, लागू करने के लिए परमिशन है, लागू करने के लिए परमिशन, लागू करने के लिए, और यहां पे बढ़ाने के लिए परमिशन, बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए, तो बढ़ाने के लिए अगर परमिशन की बात करें तो सिक्स मंथ, किसके लिए, तीन सौ बावन के लिए, तीन सौ छप्पन के लिए सिक्स मंथ, किसके लिए, तीन सौ छप्पन के लिए, और तीन सौ साठ के लिए कोई नहीं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा यहां पे, इस बात को बड़ा अच्छे तरीके से समझिएगा। मैं यहां पे <clears throat> कलर कर दूं, ठीक है, मैंने यहां पे कलर कर दिया, इसको बड़े गौर से समझिएगा। मैं क्या बात कर रहा हूं, परमिशन का दो तरीके के। पहला परमिशन था बढ़ाने के लिए, यानी कि लागू नहीं करना, बढ़ाना है तो छह छह महीने का परमिशन है दोनों में। लेकिन अब बात हो रही है लागू करने की परमिशन, तो तीन सौ बावन के केस में एक मंथ के लिए, तीन सौ छप्पन के केस में दो मंथ के लिए, और तीन सौ साठ के केस में भी दो मंथ के लिए। यही बात मैंने पीडीएफ में लिखा है, तो आप जो बोर्ड पर लिखा उसको आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा और समझने के लिए। और पीडीएफ में देखो, एक महीने के अंदर तीन सौ बावन को परमिशन, तीन सौ छप्पन दो महीने के अंदर, और तीन सौ साठ दो महीने के अंदर। कैसे, यहां पे ध्यान रखिए, किस लिए, किस बात का परमिशन, तो लागू करने के लिए। बिना मतलब इसको ऐसे समझिए कि तुमको घर से जाना है और बिना परमिशन के तुम चले गए, तो मम्मी एक घंटे के अंदर, एक महीने को एक महीने, एक घंटे के अंदर फोन करेगी, कहाँ हो तुम, और अगर परमिशन लेके गए, मतलब आप वहां पर गए और एक घंटे के अंदर फोन किया यहाँ है, तो मम्मी बोलेगी कि चले आओ नहीं तो अभी पापा को बोलेंगे, यानी कि हम राष्ट्रपति को बोलने वाले, चले आओ नहीं तो पापा को बोलेंगे। तो मम्मी को बोलेगी मम्मी मम्मी प्लीज़ बस थोड़ा देर में आ जाऊंगा। तो एक बार अगर मम्मी को हाँ कह दिया तो अगला छः घंटे के लिए मम्मी को हाँ है। तो ये बड़ा समय होता है ना, छः महीने, छः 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 घंटे, तो छः घंटे के लिए मम्मी से हाँ है, ठीक है। फिर अगले छः घंटे के बाद फिर से परमिशन लेना पड़ेगा, और नहीं परमिशन जहां रुका वहीं पे ख़त्म। अगर एक महीने के अंदर परमिशन नहीं मिला तो भी ख़त्म, छः महीने के बाद परमिशन नहीं मिला तो भी ख़त्म, दोनों हाल में ख़त्म हो जाएगा। तो जब समाप्ति की बात आएगी तो परमिशन की बात है, ठीक है, परमिशन जहां नहीं मिला वहीं पर समाप्ति, इस बात को ध्यान में आप रखेंगे। अब अगला है जुडिशियल रिव्यू। क्या तीन सौ बावन को हम जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ को? तो हाँ, ये जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या होता है वो जरा समझ लो, कि हो सकता है कि आपने अभी तक समझा नहीं हो जुडिशियल रिव्यू, ठीक है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या होता है? तो रिव्यू का मतलब ये होता है कि आपने जो इमरजेंसी लगाया है, चाहे वो तीन सौ बावन का इमरजेंसी हो, तीन सौ छप्पन का हो, तीन सौ साठ को, जानते हो बार बार तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ क्यों करता हूं? ताकि आपके खोपड़िया में एकदम अंदर तक घुस जाए। और खोपड़िया में तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ घुस गया ना तो एग्जाम का क्वेश्चन एकदम सॉल्व करके आ जाओगे बेटा, तुम एकदम गलती नहीं करोगे, मुझे मालूम है, ठीक है। तो खोपड़िया में घुसाने के लिए मैं बार बार इस बात को बोलता हूँ। तो रिव्यू का मतलब है कि अगर हो सकता है कि आप जो है ना संकीर्ण मानसिकता, क्या है, इल मेंटालिटी, दुष्ट मानसिकता से, दुष्ट मानसिकता से आपने इमरजेंसी लगाया हो, जैसा कि उन्नीस सौ पचहत्तर के बारे में कहा जाता है इंदिरा गांधी जी की सरकार के बारे में कि एक इल मेंटालिटी के तहत उन्होंने इस इमरजेंसी को लगाया था और तो पूरा आंदोलन चला था और किस तरीके से इंदिरा गांधी जी जेल भी गई थी। तो दुष्ट मानसिकता से इमरजेंसी लगाया हो तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट रिव्यू कर सकता है। कोई भी इमरजेंसी, चाहे नेशनल इमरजेंसी, चाहे स्टेट इमरजेंसी, चाहे फाइनेंशियल इमरजेंसी हो, हो सकता है ना कि आप दुष्ट मानसिकता से लगाए हो, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा कि आपकी जो आ, क्या बोलते हैं सोच है, आपकी जो आ, पीछे का विचार है, मतलब इमरजेंसी लगाने के पीछे का जो पूरा पूरा थॉट है, पूरी की पूरी जो भावना है, उस भावना का विचार सुप्रीम कोर्ट जरूर कर सकती है। और अगर सुप्रीम कोर्ट के लगे नहीं कि देश में सच में या स्टेट में सच में ऐसी हालात है, तो फिर वो लगे रहने देगी। लेकिन अगर उसको लगे कि नहीं नहीं ये तो कहीं बदमाशी है, रात में इसको सपना आया है और सुबह में जो है ना इमरजेंसी लगा दिया है, तो सपना से देश चलेगा, सपना से तो देश नहीं चलेगा, जैसा कि कुछ लोगों ने चलाने की कोशिश किया था, तो वहां पे सुप्रीम कोर्ट कहेगा एकदम बंद करो ये सब कहानी, बंद करो सब। मेरी बात समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। अब आगे बात करते हैं हम लोग फिर से दूसरे पॉइंट के बारे में, सरकार पे यानी कि राज्य सरकार पे क्या प्रभाव प्रभाव पड़ेगा इस इमरजेंसी का। राज्य सरकार पे मैंने क्या कहा कि यहाँ पे क्वेश्चन है और क्वेश्चन के हिसाब से ये आंसर कह रहा है। राज्य सरकार पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो तीन सौ बावन के केस में राज्य सरकार चलता रहेगा, राज्य सरकार तो चलता रहेगा तीन सौ बावन के केस में। तीन सौ छप्पन के केस में राज्य सरकार भंग हो जाएगा और तीन सौ साठ के केस में राज्य सरकार चलता रहेगा। पॉइंट यहां पर यह है कि तीन सौ बावन के केस में राज्य सरकार तो चलता रहेगा, सरकार ठीक है, राज्य सरकार चलता रहेगा, लेकिन राज्य सरकार केंद्र के अनुसार काम करेगा, केंद्र के अनुसार काम करेगा, अनुसार काम करेगा, ठीक है, केंद्र के अनुसार काम करेगा राज्य सरकार। इस बात को समझिएगा किस केस में, तीन सौ बावन के केस में, ठीक है, केंद्र के बनाए गए नियम के अनुसार। तीन सौ छप्पन के केस में क्या होगा, तीन सौ छप्पन के केस में क्या होगा, राज्य सरकार भंग हो जाएगा, भंग हो जाएगा, वही बात लिखा हुआ है, भंग हो जाएगा। भंग हो जाएगा मतलब क्या होता है, मतलब यह है कि तीन सौ साठ लगाया किस लिए गया है, इसलिए लगाया गया है, उसके तो लगाने के आधार में ही पॉइंट समझ में आ जाता है। लगाने का आधार यह है कि तुम अच्छे तरीके से शासन नहीं कर रहे हो, अगर तुम अच्छे तरीके से शासन नहीं कर रहे हो तो भाई तुमको रहने नहीं देंगे, यानी कि राज्य सरकार को क्या कर दिया जाएगा, डिसॉल्व कर दिया जाएगा, डिसॉल्व कर दिया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट को। और स्टेट गवर्नमेंट यानी कि राज्य सूची के जो विषय है उस पर कौन कानून बनाएगा, केंद्र सरकार, यानी राज्य सूची के विषय पे केंद्र सरकार कानून बनाएगा। राज्य सूची के विषय पे, विषय पे पर केंद्र कानून बनाएगा, कानून बनाएगा, ठीक है, राज्य सरकार कानून बनाएगा। और तीन सौ साठ के केस में क्या होगा, राज्य सरकार चलते रहेगी, बस केंद्र सरकार उसको रेगुलेट करना शुरू कर देगा। तो ध्यान रखिएगा कि जब भी राज्य सरकार की बात हो कि राज्य सरकार पर क्या प्रभाव पड़ेगा किसी भी इमरजेंसी में, तो तीन सौ बावन की इमरजेंसी में राज्य सरकार तो चलती रहेगी, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत काम करेगी, उसके बनाए गए उसके सुझाए गए कदमों के हिसाब से चलेगी। तीन सौ छप्पन के केस में राज्य सरकार समाप्त हो जाएगी क्योंकि उसने अच्छे से शासन नहीं किया है, और केंद्र सरकार जो है ना राज्य सूची के विषय पे कानून बनाना शुरू कर देगी। और चूंकि सूची आप पहले पढ़े हैं सेवन शेड्यूल का, तो एक बार पीछे जाकर के देख लीजिएगा शेड्यूल्स को, हर बात अगर यही मैं बताते रहूँ तो फिर वीडियो लंबा होता चला जाएगा, ठीक है। और तीन सौ साठ के केस में राज्य सरकार जारी रहेगी, लेकिन केंद्र सरकार उसको समय समय पर सुझाव देती रहेगी। हालांकि केंद्र सरकार नहीं, यहाँ पे राष्ट्रपति की बात हो जाती है जब तीन सौ साठ की बात होती है। तो अगला पॉइंट है लोकसभा पे क्या प्रभाव पड़ेगा अगर तीन सौ बावन के केस में। तो लोकसभा का का कार्यकाल एक बार में एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा, हालांकि ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा।
लोकसभा का कार्यकाल एक बार में एक साल के लिए बढ़ाया जाता है और ये क्वेश्चन मोस्ट वीवीआई है, पता नहीं कितने बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि तीन सौ बावन, तीन सौ बावन के केस में बेटा, 360 के केस में कोई प्रभाव नहीं, तीन सौ बावन के, छप्पन के केस में भी कोई प्रभाव नहीं, लेकिन तीन सौ बावन के केस में एक साल का टेन्योर बढ़ाया जा सकता है। यानी कि अगर लोकसभा का कार्यकाल पाँच साल है तो उसको कितना साल बढ़ाया जा सकता है, छह साल, यानी कि एक साल और बढ़ाया जा सकता है इन द केस ऑफ 352, यानी नेशनल इमरजेंसी, यानी कि राष्ट्रीय आपात के केस में। और राष्ट्रीय आपात का आधार क्या है, वॉर, एक्सटर्नल एग्रेशन और इंटरनल डिस्टर्बेंस के आधार पर क्या हो गया है, आर्म्ड रिवेलियन। ये तीनों बात मैं शुरू से बताते हुए चला आ रहा हूं। चलिए फंडामेंटल राइट पर क्या प्रभाव पड़ेगा। फंडामेंटल राइट, यहाँ पे एक बात बड़े गौर से समझिएगा, चाहे किस कोई भी इमरजेंसी लगा दो, चाहे कोई भी इमरजेंसी लगा दो, फंडामेंटल राइट का आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 कभी भी निलंबित नहीं होगा। यही बात मैंने आपको लिखा है यहाँ पे, 20 और 21 कभी भी निलंबित नहीं होगा, कभी भी निलंबित नहीं होगा। 19 को निलंबित किया जा सकता है, हो जाएगा, लेकिन 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जा सकता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का है कि किस आर्टिकल को या फंडामेंटल राइट के कौन से राइट्स को किसी भी इमरजेंसी के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है, सस्पेंड नहीं किया जा सकता है। तो आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21, और 20 और 21 क्या है ये आप हमें कमेंट में लिखेंगे, बड़े ध्यान से आप हमको कमेंट में थोड़ा सा बताइए, क्योंकि इससे पीछे हम लोगों ने बात बहुत सारा कर लिया है। चलिए आपातकाल की समाप्ति कैसा होगा, कैसे होगा, तो चूंकि मैंने पहले बताया कि जब भी परमिशन ना मिले तभी आपातकाल समाप्त, परमिशन ना मिले आपातकाल समाप्त। और नॉर्मली एक छोटा सा रिजोल्यूशन पास होगा लोकसभा में और तीन सौ बावन समाप्त। छोटा सा रिजोल्यूशन लोकसभा में पा, पास हो और रिजोल्यूशन समाप्त। यहाँ पर राष्ट्रपति जब चाहे तब समाप्त कर सकता है तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रपति जब चाहे तब समाप्त हो सकता है तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, और तीन सौ बावन को समाप्त करने के लिए लोकसभा में एक रिजोल्यूशन पास कर दे और वो साधारण बहुमत से पास होगा और समाप्त हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए वेतन में कटौती, तो देखिए वेतन में जब कटौती की बात होती है तो सीधे सीधे हमें वित्तीय आपात समझ में आता है 360 वाला। क्यों? क्योंकि बाकी दोनों आपात में वेतन की कटौती की कोई बात नहीं है। अब चूंकि देश में प्रॉब्लम है तभी तो वेतन में कटौती की बात हो रही है, तो देश में अगर प्रॉब्लम है तो वित्तीय आपात में वेतन में क्या हो जाएगी, कटौती हो जाएगी। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा, वेतन में कटौती के बाद वित्तीय आपात के समय में होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने नेशनल इमरजेंसी को अच्छे तरीके से देखा, आप भी आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। क्वेश्चन एग्जाम का सॉल्व कीजिए, अगर क्वेश्चन एग्जाम का सॉल्व ना हो तो आप कमेंट कीजिए और हमें बताइए, हम आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। कमेंट जरूर कीजिएगा क्योंकि आप कमेंट नहीं करते और कमेंट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट जरूर आप हमें कीजिएगा। समझ में आ रहा है? आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। हम थोड़ा सा तेजी से आज वीडियो को बनाएंगे। आज का टॉपिक हमारा थोड़ा सा तेज पढ़ाएंगे। इसके पीछे वजह क्या है कि हमें चीज़ों को जल्दी बाइंड अप करना है, ठीक है ना। तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखिएगा और थोड़ा सा ज़्यादा बातों को हम आपको बताते हुए चलेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि समय हमारा बोर्ड पे निकल रहा है, बोर्ड पे मैनुअली पढ़ाने में निकल रहा है। अब हम लोग बात कर रहे हैं यूनियन की ही बात कर रहे थे और यूनियन में वाइस प्रेसिडेंट, इससे पहले राष्ट्रपति पढ़े हम लोगों ने और राष्ट्रपति के जितने भी पावर्स थे उसके बारे में बात कर लिए थे, ठीक है। आप लोग कमेंट जरूर करेंगे अगर कहीं कोई दिक्कत हो। कमेंट नहीं करते हो, कमेंट करना, कमेंट जब करते हैं ना आप, तो कमेंट करना मतलब इससे टीचर्स को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप, आप क्वेश्चन कमेंट करें, क्वेश्चन का जवाब देना अच्छा लगता है। कमेंट करने से ऐसा लगता है अच्छा हाँ स्टूडेंट हमसे जुड़ा हुआ है। ऐसे तो हमें लगता ही नहीं कि स्टूडेंट हमसे जुड़ा हुआ है, हम वीडियो पब्लिश कर दिए, पता नहीं देख रहा है नहीं देख रहा है क्या कर रहा है। अगर आप हमसे जुड़े हैं तो आप कमेंट करें, इस बात को ध्यान रखिएगा। और ये वीडियो के बीच में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो यहाँ तक देखते हुए आएगा वही ये बात सुनेगा, तो कमेंट करें अगर आप हमसे जुड़े हुए हैं तो। चलिए उपराष्ट्रपति की बात कर रहे हैं, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट के, इससे पहले राष्ट्रपति के बारे में बात किया था, उसके आर्टिकल्स को देखेंगे, इसके भी आर्टिकल्स को देखेंगे। ध्यान रखिएगा आपके कॉपी में जो आपको पीडीएफ प्रोवाइड होगा ये सिर्फ यही पीडीएफ प्रोवाइड होगा और राष्ट्रपति के नाम का पीडीएफ प्रोवाइड होगा, बाकी जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड नहीं होगा। यानी कि जो हम समझाएंगे तो जो हम समझाएंगे उसके कॉपी और कलम से आप लिखेंगे, बड़े ध्यान से लिखिएगा और समझिएगा। चलिए सबसे पहले बात आर्टिकल 63 हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है तो प्रॉब्लम नहीं समझेंगे। The vice president of India, Bharat के उपराष्ट्रपति होंगे, ठीक है, भारत के उपराष्ट्रपति होंगे, हैं, भारत के उपराष्ट्रपति होंगे तो होंगे, हैं। भारत के उपराष्ट्रपति कौन होंगे और कैसे उनका निर्वाचन होगा, ये सारी बातें हम यहाँ पे आगे करते हुए चलेंगे। सबसे पहले बात आर्टिकल 64 क्या कहता है कि उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना, यानी कि जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो राज्यसभा का सभापति हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अभी भारत का उपराष्ट्रपति अगर वेंकैया वेंकैया नायडू है तो ये राज्यसभा के क्या है, सभापति भी है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और ये ऑटोमेटिक है, इसको एक्स ऑफिशियो बोलते हैं, जो कोई भी होगा। तो आपको जवाब ये देना है कि भारत के पहले सभापति कौन थे राज्यसभा के, ये भी बात आपको क्वेश्चन का जवाब देना है कमेंट में, सब देना, जरूर देना, जानते हो नहीं जानते हो दोनों ही हालात में, जानते हो तो जवाब दो, नहीं जानते हो तो पूछो कौन है, क्योंकि उसका जवाब फिर हम देंगे या फिर जो दूसरे आपके साथी देंगे उसके हिसाब से आपको जवाब मिल जाएगा। तो वेंकैया नायडू सभापति हमारे और उपराष्ट्रपति भी है, आप जानते हैं जो कोई उपराष्ट्रपति होगा हमारे क्या हो जाएंगे, राज्यसभा के सभापति होंगे। ये आर्टिकल क्या है, 64 है, यानी कि 64 है। 65 क्या कहते हैं <clears throat> उपराष्ट्रपति के बारे में कि उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना। अब मैंने ये बातें अच्छे तरीके से समझाया है कि जब कभी भी यानी कि जिस भी हालात में राष्ट्रपति का पोस्ट खाली हो जाए, चाहे जैसे हो जाए, तो राष्ट्रपति का पोस्ट कैसे खाली होगा, हम रिवीजन कराते हैं आपको। या तो वो त्यागपत्र दे दे, या तो उन पे इंपीचमेंट यानी कि महाभियोग लग जाए, या उनकी मृत्यु हो जाए तो ये खाली हो जाएंगे, और पाँच साल का टेन्योर पूरा हो जाए तो भी खाली हो जाएंगे। तो चार कारण हमने आपको बताया था, जिसमें से तीन कारण जो है ना, उस कारणों में तत्काल राष्ट्रपति की जरूरत होती है हमारे देश के, तो उपराष्ट्रपति जी जो है ना वो राष्ट्रपति के पद पे बैठ करके काम करना शुरू कर देंगे। और उपराष्ट्रपति भी न रहे तो तो कौन रहेगा, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। और ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही ना रहे तो राष्ट्रपति के रूप में, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन काम करेगा, कमेंट में जवाब दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने बात किया कि राष्ट्रपति जो है ना, उपराष्ट्रपति जो है ना राष्ट्रपति के रूप में काम करना शुरू कर देंगे। आर्टिकल 65 यही बात आपको कहता है, आर्टिकल 65। और जब आर्टिकल 66 की बात करते हैं उपराष्ट्रपति का चुनाव, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब हम राष्ट्रपति के चुनाव की बात कर रहे थे, राष्ट्रपति के चुनाव की, तो हमने आपको कहा था, बड़ा इंटर रिलेटेड है इसलिए मैं तेजी से निकल रहा हूं, ठीक है। तो हमने आपको बताया था कि राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। मैंने आपको क्या कहा था, लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, किसमें, राष्ट्रपति के चुनाव में। लेकिन जब उपराष्ट्रपति के चुनाव की बात करते हैं तो यहाँ पे लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं, यानी कि सदन का सदस्य भाग लेते हैं, यानी कि दोनों सदनों का सदस्य भाग लेते हैं। इसमें निर्वाचित और मनोनीत जैसे बाध्यता समाप्त है, यानी कि बाध्यता नहीं है। तो जब भी क्वेश्चन आपसे पूछे कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में, उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेते हैं, तो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं या फिर दोनों ही सदनों के सदस्य भाग लेते हैं। यहाँ पे ध्यान में आप रखेंगे, यहाँ पे निर्वाचित और मनोनीत जैसे कोई भी शर्तें लागू नहीं है। उपराष्ट्रपति की पदावधि सिंपल है, पाँच साल का होता है उपराष्ट्रपति की पदावधि, और कितने बार भी उपराष्ट्रपति बन सकते हैं, जब जब इलेक्शन में जीतते रहे उपराष्ट्रपति ये बनते रहे, कोई दिक्कत नहीं है। उपराष्ट्रपति का शपथ तो उपराष्ट्रपति का शपथ राष्ट्रपति के द्वारा दिलाया जाता है। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये उपराष्ट्रपति जी के लिए मैंने कुछ बात बताया, उनके काम को ही बता दिया। उनका काम क्या है, अगर राष्ट्रपति ना रहे तो उनकी जगह काम करना, और अगर सब कुछ नॉर्मली चल रहा है तो राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करना। उनके पास दो ही काम है, या तो राष्ट्रपति ना है तो वो राष्ट्रपति बन के काम करेगा, जिसको कार्यवाहक राष्ट्रपति कह सकते हैं, और अगर सब कुछ ठीक चल रहा है तो राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करते हुए चलेंगे ये उपराष्ट्रपति जी हमारे यहाँ। तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। अब जरा कुछ लिस्ट देखते हैं हम सामने में कि कौन कौन हमारे देश के उपराष्ट्रपति बने हैं और क्या कुछ कहानी है। तो देखिएगा, राधा कृष्णन है, जाकिर हुसैन है, बीबी गिरी है, गोपाल स्वरूप पाठक है, हिदायतुल्ला साहब है, वेंकटरमन है, शंकर दयाल शर्मा है, नारायणन है, कृष्णकांत है। कृष्णकांत की मृत्यु हो गई थी अपने पद पे रहते हुए। तो ये क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे कि कौन ऐसे राष्ट्र उपराष्ट्रपति है जिनकी मृत्यु पद के दौरान हुआ था। यहाँ पे लिख देता हूँ, मृत्यु पदावधि के दौरान, ठीक है। तो पदावधि के दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी कृष्णकांत का। भैरव सिंह शेखावत है, हामिद अंसारी है और वेंकैया नायडू अभी तक हैं, तो ये अभी हैं, ठीक है।
हामिद अंसारी जानते हैं कि 10 साल तक आपके उपराष्ट्रपति रहे हैं। तो ये vice vice president of India है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। चलिए एक पॉइंट। अगला पॉइंट है कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित जितने भी अगर निर्वाचन का कोई प्रॉब्लम हो तो उसको कौन सॉल्व करेगा, तो सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट सॉल्व करेगा। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सॉल्व हो जाएगा अगर इनके निर्वाचन से संबंधित किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो। और ये मोस्ट वी वी आई है, ध्यान रखिएगा। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आए हैं कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको कौन सॉल्व करेगा, तो सुप्रीम कोर्ट सॉल्व करेगा। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए, तो ये हमारा उपराष्ट्रपति यहाँ पे समाप्त होता है और इससे पहले हम लोगों ने आपातकालीन व्यवस्था के बारे में बात किया था। अब यूनियन के अंतर्गत ही हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारा बात होगा पार्लियामेंट के बारे में, यानी राज्यसभा और लोकसभा के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। राज्यसभा और लोकसभा को देखते हैं, एक एक पॉइंट को हम यहाँ पे क्लियर करते हुए आपसे चलेंगे। ठीक है, आगे बढ़े, पार्लियामेंट आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा, अगर पार्लियामेंट की कुछ चीज़ें छूट जाती हैं तो हम क्या कोशिश करेंगे कि वीडियो बना करके नेक्स्ट अगले वीडियो में हम आपको कवर कर देंगे। तो हम यहाँ पे आपको आज पार्लियामेंट के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए, पार्लियामेंट के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो आपको पता है कि जो हमारा संसद होता है वो तीन चीज़ों से बना होता है, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। जहां भी क्वेश्चन पूछे जाएगा यहां से क्वेश्चन आएगा। आर्टिकल 79 के अंतर्गत ये कहा गया है कि parliament consist of Lok Sabha, Rajya Sabha and राष्ट्रपति, यानी कि संसद जो है ना वो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बना होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, इसको आप कभी भी इग्नोर करके नहीं चलेंगे, इस बात को ध्यान में आप रखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़। आगे बढ़े, राज्यसभा के बारे में बात करते हैं। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, पीडीएफ में हिंदी इंग्लिश में है और बोर्ड पे भी हिंदी इंग्लिश में लिखा हुआ है। यहाँ पे इंग्लिश दिख रहा है, अगले ही स्लाइड चलेंगे तो हिंदी में मिल जाएगा, तो आप परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है। मेरी बात को अच्छे तरीके से आप समझे। चलिए आगे बात करते हैं। राज्यसभा को अपर हाउस कहते हैं और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है, ध्यान रखिएगा कि कौन ऐसा सदन है जो उच्च सदन है, तो राज्यसभा उच्च सदन है, अपर हाउस होता है राज्यसभा, उच्च सदन कहलाता है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मिल जाएगा। चलिए, राज्यसभा परमानेंट हाउस है, यानी कि अस्थायी सदन है और इसे भंग नहीं किया जा सकता है। तो अगर इसे भंग नहीं किया जा सकता है तो इसका टेन्योर क्या होगा, तो टेन्योर सिक्स ईयर है। अब आप पूछेंगे कि सर ये भंग नहीं होगा तो इसका टेन्योर कैसे हो गया, मतलब कि जब से राष्ट्र राज्यसभा बना है तब से अगर आज तक ये भंग नहीं हुआ है तो इसका टेन्योर कैसे हो जाएगा। तो इसका टेन्योर नहीं होता बेटा, राज्यसभा के सदस्यों का टेन्योर होता है और वो छः साल का होता है। यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है। तो सदस्यों का कार्यकाल कितना होगा, छः साल। छः साल के बाद सदस्य रिटायर हो जाएंगे, नए सदस्य आ जाएंगे। लेकिन जो छः साल के बाद जो सदस्य रिटायर होंगे या हटेंगे और नए सदस्य जो आएंगे उसका एक प्रक्रिया है, एकदम से नहीं हटेंगे। अगर एकदम से सारे सदस्य को हटा दे और एकदम से सारे सदस्य को ला करके बैठा दे तो भंग ही हो गया ना एक तरीके से, तो ऐसा नहीं होता है। तो राज्यसभा में कैसा होता है उसको बड़े ध्यान से समझिएगा। मैं बोर्ड पे लेके चलता हूँ और यहाँ पे लिखा हुआ है हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, बोर्ड पे लेके चलता हूँ।
देखिए होता क्या है, उसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। होता यह है कि एक तिहाई सदस्य, वन थर्ड मेंबर, एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल, हर दूसरे साल, यहाँ पे दूसरे लिख देता हूँ, दूसरे साल क्या होते हैं, रिटायर होते हैं। ये बात हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, मैंने बोर्ड पे भी लिख दिया है, एक तिहाई सदस्य। अब इसको समझते कैसे वो देखिए, समझते हैं ऐसे, मान के चलो राज्यसभा में कितने सदस्य हैं, 245, एक तिहाई कितना होता है, वन थर्ड, आठ तिरी चौबीस और पाँच, लगभग बिरासी, लगभग बिरासी, इक्यासी ले सकते हैं तो एक कभी आगे पीछे करना होगा, बिरासी सदस्य। तो बिरासी सदस्य जो है ना रिटायर हो जाएंगे। मान के चलो कि 2020 में बिरासी सदस्य रिटायर्ड हुए, 2020 में बिरासी सदस्य ये रिटायर्ड हो गए, तो फिर अगला सदस्य कब रिटायर होगा, तो 2022 में ये बिरासी सदस्य रिटायर होंगे, क्योंकि हर बार एक तिहाई होगा और पूरे मेंबर का तो 245 का एक तिहाई। तो आप बोलेंगे सर बिरासी तो रिटायर हो गया, तो जितना रिटायर होगा ना उतना ही क्या नए मेंबर ऐड होंगे। तो बिरासी अगर रिटायर्ड होते हैं यानी कि यह कैंसिल होता है तो 82 ही यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही होगा, यानी कि एंट्री करेगा। यहाँ पे लिख देता हूं इंटर, जितना एग्जिट होगा, यहाँ पे एग्जिट होगा उतना ही क्या करेगा, इंटर होगा उसी समय। लेकिन जो ये एंट्री है ये कब रिटायर होगा, तो ये रिटायर होगा 2026 में। इस बिरासी मेंबर को रिटायर होना है 2026 में, लेकिन बाकी जो बच जाएगा 245 में से माइनस बिरासी करने के बाद वो फिर अगला दो, 2022 में रिटायर हो जाएगा बिरासी मेंबर। तो उस समय ध्यान रखिएगा कि नए मेंबर जो ऐड होंगे वो 6 साल तक चलेंगे और 6 साल बाद उनके रिटायर होने का समय आएगा। लेकिन हर दूसरे साल ऐसा मेंबर मिल जाएगा 82 जो कि रिटायर होने के कगार पे है हर दूसरे साल। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है कि हर दूसरे साल एक तिहाई सदस्य क्या हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं राज्यसभा में। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है और यही बात मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। Every second year one third member retired and same number of member join the Rajya Sabha. याद रखिएगा उतने ही मेंबर क्या होते हैं राज्यसभा में ज्वाइन होते हैं। चलिए, राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव कैसे होता है, कैसे राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है, तो ध्यान रखिएगा राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव जो होता है वो कैसे, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं। यह बात मैंने लिखा हुआ है। Elected member of legislative assembly, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के सदस्यों का क्या करते हैं, चुनाव करते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। चलिए ठीक है, आगे allocation of seat of Rajya Sabha. Rajya Sabha के सीटों का एलोकेशन कैसे होता है, तो फोर्थ शेड्यूल में आपने शेड्यूल पढ़ा है, चौथे शेड्यूल में यह बात है कि राज्यसभा के सीटों का बंटवारा, चौथे शेड्यूल की बात यहाँ पे है, राज्यसभा की सीटों में आवंटन। चलिए, राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं मैक्सिमम, 350। प्रेजेंटली कितना है, 345। राज्यों से कितना है, 225। यूटी से कितना है, 8। नॉमिनेट कितने होते हैं, 12।
मनोनीत। कितने होते हैं मनोनीत? बारह। कौन मनोनीत करता है? प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट मनोनीत करता है। आधार क्या है? यहां पे लिख देता हूं आधार। आधार है कला, साहित्य, खेल, विज्ञान, इन सब जुड़े से, इन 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 जगहों से जुड़े हुए प्रमुख व्यक्ति को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। कला, साहित्य, खेल, विज्ञान, संस्कृति जो भी है, इनसे जुड़े हुए जो लोग होते हैं उनको लोग राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। कितने लोगों को? बारह लोगों को। कहाँ? राज्यसभा में। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। नॉमिनेटेड मेंबर कितने हैं? बारह। कौन मनोनीत करेगा? प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट। आधार, कला, साहित्य, खेल, विज्ञान, मनोरंजन, जो भी बात आप संस्कृति कर ले। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जब बढ़ते हैं तो हमें क्या दिखाई देता है वो देखिए, हमें दिखाई देता है यही बात हिंदी में। तो हिंदी में आप देख लीजिएगा, हिंदी वाले बच्चे लिख लीजिएगा। हालांकि पीडीएफ आपको मिल जाएगा तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यही बात हिंदी में है, आप ध्यान रखिएगा कि छः कार्यकाल छः वर्ष है, अस्थायी सदन है, भंग नहीं किया जा सकता, उच्च सदन है। चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से, अच्छा अप्रत्यक्ष रूप से विधानसभा के निर्वाचित सदस्य द्वारा निर्वाचित होता है। जरा अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष चुनाव के बारे में बात कर ले, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा कि अप्रत्यक्ष चुनाव और प्रत्यक्ष चुनाव क्या होता है, थोड़ा सा ध्यान में आप रखिएगा। अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष, देखिए जब हम प्रत्यक्ष चुनाव की बात करते हैं, यानी कि डायरेक्ट इलेक्शन की बात करते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन, तो यहां से कौन कौन चुने जाते हैं प्रत्यक्ष चुनाव से? तो यहां पे चुने जाते हैं एमपी। एमपी कहाँ के? लोकसभा के। यहां से चुने जाते हैं MLA, member of legislative assembly, कहाँ? विधानसभा के, विधानसभा के एमपी एमएलए, ठीक है। या फिर पंचायती राज में प्रधान वगैरह जो होते हैं वो प्रत्यक्ष चुनाव से है, प्रधान, ठीक है, पंचायत में, ये प्रत्यक्ष चुनाव है। लेकिन जब अप्रत्यक्ष चुनाव की बात करते हैं, अप्रत्यक्ष चुनाव, जब अप्रत्यक्ष चुनाव की बात करते हैं तो यहां से कौन चुने जाते हैं वो देखिए, एमपी। एमपी कहाँ का एमपी? राज्यसभा का एमपी, राज्यसभा का एमपी। और कौन चुने जाते हैं? प्रेसिडेंट। और चुने जाते, चुन, कौन चुने जाते हैं? Vice president.
और कौन चुने जाते हैं? एमएलसी यानी कि विधान परिषद। हालांकि विधान परिषद में अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष दोनों होता है, तो इसको मैं काट देता हूं, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट या कोई भी अध्यक्ष वगैरह हो, अप्रत्यक्ष चुनाव से चुने जाते हैं, चाहे लोकसभा के अध्यक्ष हो, तो हालांकि वहाँ पर तो लोकसभा के मेंबर ही चुन लेते हैं। तो पॉइंट ध्यान में रखिएगा, ये प्रत्यक्ष चुनाव है, ये अप्रत्यक्ष चुनाव है। इसको अगर और आसान तरीके से समझना है, मैं हट जाता हूँ, आपको लिखने में दिक्कत होगा। इसको और अगर आसान तरीके से समझना है तो कुछ इस तरीके से है, मैं लिख लिया होगा आपने शायद, मैं आपको बता दूं कि जहां आप वोट करने चले जाए, यानी कि जब वोटिंग बूथ तक आम आदमी पहुंच जाए तो वो प्रत्यक्ष चुनाव है, लेकिन जब वोटिंग बूथ तक आम आदमी ना पहुंचे तो वो अप्रत्यक्ष चुनाव है। राष्ट्रपति के शासन में आप नहीं जाते हैं, रा, सॉरी राष्ट्रपति के चुनाव में आप नहीं जाते हैं तो अप्रत्यक्ष है। उपराष्ट्रपति के चुनाव में आप नहीं जाते हैं तो वो अप्रत्यक्ष है। और राज्यसभा के चुनाव में आप नहीं जाते हैं तो वो अप्रत्यक्ष है। लेकिन लोकसभा के चुनाव में आप जाते हैं, विधानसभा के चुनाव में जो विधायक होता है उसमें आप जाते हैं वोट डालने के लिए। तो जहां आप वोट डालने के लिए चले गए वो प्रत्यक्ष है, और जहां आप वोट डालने के लिए नहीं गए वो अप्रत्यक्ष है। बड़ा सिंपल पॉइंट है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष समझ में आ गया। अधिकतम सीटें, वर्तमान सीटें, राज्यसभा सीटें, केंद्र शासित प्रदेश सीटें, मनोनीत सीटें, ये सारी बातें हमने बता दिया है आपको। अब आगे बढ़ते हैं राज्यसभा के बारे में ही। अब अगला पॉइंट ये है कि राज्यसभा का योग्यता क्या है, यानी कि क्वालिफिकेशन क्या है। तो योग्यता कोई भी हो, भारत का नागरिक होना चाहिए, पागल नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, ये सारी पॉइंट है। लेकिन उम्र होना चाहिए कितना, तीस साल उम्र होना चाहिए, तीस साल राज्यसभा के लिए। यहाँ पे लाभ के पद पे भी नहीं होना चाहिए, ये भी बात यहाँ पे है। तो योग्यता में कोई विशेष बात नहीं है, सिर्फ उम्र तीस साल देख लीजिएगा और वहीं से ध्यान में हो जाएगा, क्योंकि भारत का नागरिक होना ये तो एक सिंपल पॉइंट है। आ, किसी लाभ के पद पे होंगे तो वैसे ही आपको छोड़ना होगा तभी आप बन सकते हैं। पागल दिवालिया आप हो नहीं सकते हैं, तो यही बात आप ध्यान रखिएगा। क्यों नहीं हो सकते पागल दिवालिया? हो सकते हैं, लेकिन होना नहीं चाहिए, ये बात यहाँ पे ध्यान में रखते हैं। चेयरपर्सन कौन होगा? तो चूंकि हमने आपको बताया कि जो भारत के राष्ट्रपति होंगे वही सभापति हो जाएंगे किसके, राज्यसभा के, तो वही बात यहाँ पे हमने लिखा है। और अभी कौन है, वेंकैया नायडू है, तो ये बात हमने आपको बता दिया। और मैंने आपसे क्वेश्चन ही पूछा कि पहले कौन है। चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन कौन होंगे? तो वाइस चेयरपर्सन राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं ना, वो अपने बीच से ही जो उपसभापति है उसको चुन लेते हैं। जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं वो अपने बीच से ही उपसभापति को क्या करते हैं बेटा, चुन लेते हैं। तो इस बात को ध्यान में आप रखिएगा, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किया जाता है अपने ही बीच से, ठीक है, अपने बीच के सदस्यों से, अपने ही बीच के सदस्यों के द्वारा। चलिए, यहाँ पे एक बात मैंने एज के लेकर के मेरे मन में चला था, तो मैं फिर से एक बार बोर्ड पे चलता हूँ और एज बताता हूँ, ठीक है, बोर्ड पे चलता हूँ, एज ध्यान रखिएगा। प्रेसिडेंट पैंतीस साल, चलिए, वाइस प्रेसिडेंट पैंतीस साल, गवर्नर पैंतीस साल, राज्यसभा के सदस्य तीस साल, लोकसभा के सदस्य पच्चीस साल, ठीक है। आगे विधानसभा पच्चीस साल, आगे ध्यान रखिएगा, विधान परिषद तीस साल, ठीक है, पंचायत इक्कीस साल, म्युनिसिपैलिटी इक्कीस साल। ये सब मिनिमम एज है, इसको ध्यान रखिएगा। ये सारे क्या है, मिनिमम एज है, मिनिमम मिनिमम एज है, कम से कम उम्र जो है ना यही होना चाहिए। मैंने सबकी उम्र लिख दिया है, आप भी अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलो। तो यहाँ पे ये राज्यसभा के बारे में बात कर लिया हम लोगों ने। अब चलिए थोड़ा सा लोकसभा के बारे में बात कर लेते हैं। हाँ, राज्यसभा के बारे में एक छोटा सा पॉइंट है जो एग्जाम का क्वेश्चन बना है, वो ये है कि ये तो आप पढ़ लीजिएगा, मैं यहाँ पे कुछ बात नहीं बोलूँगा, ये सिर्फ मेरा एग्जाम का क्वेश्चन है कि राज्यसभा के पास इस बात का अधिकार है, राज्यसभा के पास इस बात का अधिकार है कि वो अखिल भारतीय सेवा को, नया अखिल भारतीय सेवा बनाने के लिए सबसे पहले विधेयक को राज्यसभा में लाए। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये लिखने का मतलब ये है कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि अगर अखिल भारतीय सेवा का सृजन, नए अखिल भारतीय सेवा का अगर सृजन करना है तो वो राइट सबसे पहले किसके पास है, तो राज्यसभा के पास है। इस बात को आप समझ लीजिएगा ध्यान से। और इस बात को एग्जाम का क्वेश्चन है तो ये भी बात आप समझ लीजिएगा, ठीक है। ये एग्जाम का क्वेश्चन है तो इस बात को भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में बात हो रहा है और इसका आर्टिकल 312 है, इसको भी आप समझ लीजिएगा कि अखिल भारतीय सेवाओं पे कानून बनाने का पहले अधिकार किसका है, नए अखिल भारतीय सेवा के सृजन कर, तो राज्यसभा के पास है, लोकसभा के पास नहीं है। यहाँ पे इस बात को आप ध्यान रखिएगा, पहली बार नहीं है। यहाँ पे राज्यसभा से पास हो जाएगा फिर लोकसभा के पास जाएगा तो फिर ठीक है, लेकिन पहली बार नहीं है, तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अब लोकसभा के बारे में बात करते हैं हम लोग। लोकसभा के बारे में, लोकसभा के बारे में क्या है, इसे लोअर हाउस कहते हैं, क्योंकि अब अपर राज्यसभा के साथ हम कंपैरिजन करते हुए चलेंगे। राज्यसभा को क्या कहते हैं, अपर हाउस, लोकसभा को क्या कहेंगे, लोअर हाउस, तो इसे क्या कहते हैं, लोअर हाउस कहते हैं। ये परमानेंट नहीं है, यानी कि अस्थायी है और इसे डिसॉल्व किया जा सकता है। डिसॉल्व होने के क्या कारण है वो हम आगे बढ़ाएंगे, आपको बताएंगे।
ठीक है, मैंने राज्यसभा में बताया था टेन्योर कितना है, छः साल का, यहाँ पे टेन्योर कितना है, पाँच साल का, ये बात आप समझ लीजिए। वहाँ पे हमने क्या बताया था, इनडायरेक्ट इलेक्शन है, यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट इलेक्शन, यानी कि 18 वर्ष और उससे उम्र के ज़्यादा जितने भी भारत के नागरिक हो वो जाकर के चुनाव में भाग ले सकते हैं, ये बात है। एलोकेशन ऑफ सीट क्या है, पॉपुलेशन के आधार पे है, और वहाँ भी पॉपुलेशन के आधार ही है। तो पॉपुलेशन का आधार एक पॉइंट है जिसको एग्जाम में देखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है, ठीक है। वहाँ पे मैक्सिमम सीट कितना था, 250, यहाँ पे कितना है, 550। पहले क्या था, पाँच सौ बावन था, लेकिन दो सीट जो एंग्लो इंडियन का है ना वो एक सौ चारवें यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने कि नॉमिनेटेड मेंबर दो एंग्लो इंडियन हुआ करता था, ठीक है। तो उसको क्या कर दिया गया कि 104 जो यहाँ पे लिखा हुआ है 104 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 के द्वारा इसको एबोलिश कर दिया गया है, इसको समाप्त कर दिया गया है, इसलिए 550 मैंने लिखा है, पाँच सौ बावन मैंने नहीं लिखा है। इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा और एक बार 104 अमेंडमेंट को भी आप जरूर पढ़ेंगे, इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरत है। चलिए, प्रेजेंटली कितने मेंबर है, 543 मेंबर, स्टेट से कितना 523, तेईस, टू, फाइव टू थ्री और यूटी से कितना है 20। ध्यान रखिएगा जो दो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट होता था उसको 104 से हटा दिया गया है, अमेंडमेंट एक्ट से हटा दिया गया है, इस बात को समझ लीजिएगा। अभी आपके स्पीकर कौन है, ओम बिरला है अभी स्पीकर, और स्पीकर का एक लिस्ट भी हम आपको अभी देंगे। चलिए, ये रिजर्वेशन की बात है, रिजर्व सीट शेड्यूल कास्ट का और शेड्यूल ट्राइब्स का, उसको देख लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉट इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम ज़्यादा ध्यान में आपको नहीं रखेंगे। अगला पॉइंट फिर से वही, लोकसभा में क्वालिफिकेशन, सॉरी ये हिंदी में है, निचला सदन कहा जाता है, अस्थायी सदन है, भंग किया जा सकता है, कार्यकाल पाँच साल का है, व्यस्क मताधिकार के आधार पर यहाँ पे चुनाव होगा, सीटों का आवंटन जनसंख्या के अनुसार है, अधिकतम सीट राज्यों से, सॉरी वर्तमान में कितना है राज्यों से और यूटी से कितना है, ये बात हो गया। मनोनीत और उसको समाप्त कर दिया गया एक सौ चारवें संविधान संशोधन से, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओम बिरला। तो ये बात हमने आपको दोनों बातें यहाँ पे कर लिया। तो यहाँ पे टाइम बिताना हमारे लिए ज़्यादा बेहतर नहीं है, जहाँ पे टाइम बिताना होगा वहाँ पे हम जरूर बिताएंगे। योग्यता देखिए वही बात है, भारत का सदस्य नागरिक होना चाहिए, पागल नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए। उम्र यहाँ पे 25 साल, जिसकी चर्चा हमने पहले कर लिया, अलग-अलग जगहों के जो उम्र है वो कितना है, तो मैंने आपको बता दिया कि किसका कितना उम्र है, मैंने बोर्ड पे पूरा बताया है, उसको आप एक बार ध्यान में रखिएगा। ये शायद <clears throat> ये उम्र है जिसको हमने बताया है, तो इसको एक बार ध्यान में आप जरूर रखेंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं। प्रोटेम स्पीकर क्या होता है, तो यहाँ पे समझाते हैं जहाँ समझाने की चीज़ है। प्रोटेम स्पीकर जो होता है ना, वो क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। दरअसल जब नई लोकसभा आती है, नई लोकसभा का मतलब चुनाव के बाद जब नई लोकसभा आती है तो ध्यान दीजिएगा मेरी बात को, जब नई लोकसभा आती है तो लोकसभा के सदस्यों के बीच से ही एक वरिष्ठ सदस्य को, एक वरिष्ठ सदस्य को प्रोटेम स्पीकर चुन लिया जाता है। ये अस्थायी रूप से होता है, यानी कि टेम्प्रोरी होता है। इनका काम क्या है? तो इनका काम है एक नए अध्यक्ष का चुनाव करना, ठीक है, और लोकसभा, जो नई लोकसभा आई है उसको पहली बार मीटिंग कराना, यानी बैठक कराना। तो इनका दो इंपॉर्टेंट काम है, एक पहली नई लोकसभा का बैठक कराना और नए अध्यक्ष को चुनना। जब नए अध्यक्ष ये चुन लेते हैं तो प्रोटेम स्पीकर का पोस्ट समाप्त हो जाता है और नया अध्यक्ष आ जाते हैं, चेयरपर्सन, ठीक है, स्पीकर, और जो पुराने अध्यक्ष है वो भी अपना पद छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अध्यक्ष से ये भी क्वेश्चन पूछता है कि क्या लोकसभा के, मेरी बात ध्यान से सुनना यहाँ पे, क्या लोकसभा के अध्यक्ष लोकसभा के समाप्ति होने पे यानी भंग होने पे उनके पद समाप्त हो जाते हैं? तो नहीं, उनके पद तब तक बने रहते हैं जब तक कि नया लोकसभा अध्यक्ष न चुन लिए जाए। जब तक नए लोकसभा अध्यक्ष नहीं चुन लिए जाएंगे तब तक पुराने लोकसभा अध्यक्ष का पद बना रहेगा और प्रोटेम स्पीकर नए लोकसभा अध्यक्ष चुनते हैं और फिर पुराने लोकसभा अध्यक्ष का पद क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है, यानी कि वो अपने पद को छोड़ देते हैं। इस बात को आप समझिएगा। तो प्रोटेम स्पीकर एक अस्थायी नेचर का पद है जिनका काम है नए लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करना और लोकसभा, नए लोकसभा का को बैठक करना, ठीक है। चलिए, स्पीकर, स्पीकर कौन होते हैं? तो लोकसभा के सदस्यों के द्वारा अपने ही बीच से चुने जाने वाले होते हैं स्पीकर। अभी ओम बिरला है। और इसी तरीके से डेप्यूटी स्पीकर भी होते हैं, लोकसभा के सदस्यों के द्वारा अपने ही बीच से चुने जाने वाले सदस्य जो है ना, उसको भी डेप्यूटी स्पीकर बना दिया जाता है। लेकिन स्पीकर के पास बहुत सारे पावर्स होते हैं, अध्यक्ष के पास बहुत सारे पावर होते हैं, जिस तरीके से राज्यसभा में सभापति के पास होते हैं। तो चूंकि लोकसभा के अध्यक्ष से एग्जाम के क्वेश्चन बहुत बार पूछे हैं तो हम इनके पावर के बारे में अलग से पढ़ेंगे भी, पीडीएफ भी आपको मिलेगा। और अभी हम इसको पढ़ रहे हैं। देखिए लोकसभा के अध्यक्ष के पावर्स के बारे में, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है और ठीक इसके आगे हिंदी में लिखा हुआ है, जो कि हिंदी में लिखा हुआ है, जो कि आप यहाँ पे ध्यान में दे रहे होंगे। तो यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, हम इसको बात करते हैं एक एक करके, ध्यान दीजिएगा। लोकसभा के अध्यक्ष की शक्ति क्या है? सबसे पहला शक्ति एक एक करके लिखा हुआ है। सबसे पहला शक्ति है कि वो सदन की मर्यादा को बनाए रखते हैं, यानी कि सदन के डिसिप्लिन को बनाए रखते हैं। ये इसका सबसे पहला शक्ति है लोकसभा के अध्यक्ष का, सदन के डिसिप्लिन को बनाए रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक, यानी कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होते हैं ना, वो अपने सदन के एक तरीके से समझिए कि हीरो होते हैं। वो जो चाहेंगे ना वही होगा, और जिसको चाहेंगे लोकसभा से बाहर निकाल देना उसको बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। जिनको चाहेंगे कि आप क्वेश्चन पूछिए वो क्वेश्चन पूछेगा, जिनको चाहेंगे कि आप बैठ जाइए वो बैठ जाएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप समझने की कोशिश कीजिएगा। मेरी बात समझ में आ रहा है? एक दूसरा पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो दूसरा है कि अगर गणपूर्ति, अब गणपूर्ति क्या होता है वो जरा ध्यान देखिएगा। ये कोरम इसको बोलते हैं इंग्लिश में, कोरम बोलते हैं इंग्लिश में, ध्यान रखिएगा। तो कोरम का मतलब क्या होता है कि किसी भी सदन को चलाने के लिए, किसी भी सदन को चलाने के लिए एक निश्चित सदस्य संख्या की जरूरत होती है। किसी भी सदन को चलाएंगे तो एक निश्चित सदस्य संख्या की जरूरत होती है और वो सदस्य संख्या कितना होगा, वन बाई टेन होगा सदन के संख्या का। यानी कि अगर हम लोकसभा की बात करें तो 545 है या 543 है तो उसका वन बाई टेन कितना होता है, तिरपन चौवन मेंबर होता है। तो 53 54 मेंबर है तो सदन चलेगा, अगर उससे कम है तो सदन नहीं चलेगा, ठीक है। उस तरीके से राज्यसभा में अगर 243 या 245 है तो 24 या 25 मेंबर होंगे तो राज्यसभा चलेंगे और नहीं तो नहीं चलेंगे। तो जो कोरम होता है ना वो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर होता है टू एग्जीक्यूट द हाउस. और अगर ये कोरम पूरा ना हुआ तो सभापति या अध्यक्ष का ये काम है कि सभा को स्थगित कर दे, सभा को रोक दे। और यही बात यहाँ पे लिखा है कि अगर गणपूर्ति ना हो यानी कोरम ना हो तो सदन को क्या कर सकते हैं, वो स्थगित कर सकते हैं, बैठक को वो क्या कर सकते हैं, स्थगित कर सकते हैं। ये लोकसभा के अध्यक्ष का दूसरा पावर है जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा कोरम का। तो कोरम कितना होता है, one by ten of total member, one by ten of total member, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगला पॉइंट, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है कि लोकसभा के अध्यक्ष तो होते हैं ना जो पहली बार में मतदान नहीं करते हैं, यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष पहली बार मतदान नहीं करेगा, और लेकिन अगर मतदान किसी विधेयक पे हो रहा है और, और वो बराबरी पे आ गया, मतलब ये कि कोई 200 लोग उपस्थित है लोकसभा में और किसी विधेयक के ऊपर में वोटिंग हो गया तो 100 यहाँ में और सौ, 100 ना में हो गया तो बराबरी आ गया, तो बराबरी के केस में लोकसभा के अध्यक्ष वोट करेंगे और इनका वोट निर्णायक होता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम का है कि किनका वोट निर्णायक होता है, तो लोकसभा के अध्यक्ष का वोट निर्णायक होता है। कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन जो बनेगा तो ऑप्शन में लोकसभा के अध्यक्ष जरूर देगा, दूसरा कोई दे नहीं सकता है। तो लोकसभा के अध्यक्ष का वोट क्या होता है, निर्णायक होता है। वो अंतिम समय में वोट देते हैं जब टाई की स्थिति हो, जब बराबरी की स्थिति हो, पहले वो वोट नहीं देते हैं, वो वोटिंग करवाएंगे, वोट देंगे नहीं। और जब बराबरी हो तो वोट दे करके या तो हाँ की तरफ या ना की तरफ चीज़ों को आगे बढ़ा लेते हैं। तो इनका वोट क्या होता है, निर्णायक होता है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये निर्णायक मत का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है निर्णायक, डिसीजिव, इंग्लिश में भी आपको मिल जाएगा और पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, चिंता मत कीजिए, ठीक है। तो इनका वोट क्या होता है, निर्णायक होता है। हो गया। अगर हम कंपैरिजन करें राज्यसभा के सभापति से, तो मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा के सभापति के पास वोट देने की आ, आ, क्या बोलते हैं, अधिकार नहीं होता है, वो वोट नहीं दे सकते हैं। यानी कि अगर राज्यसभा में कोई विधेयक आया और वोट देने की बात आई तो राज्यसभा के सभापति वोट नहीं देंगे। किस लिए? क्योंकि वो राज्यसभा के सदस्य होते नहीं हैं, वो तो उपराष्ट्रपति होते हैं, तो जो सदस्य होगा वही वोट देंगे ना।
अध्यक्ष तो राज्यसभा के सभापति सॉरी लोकसभा के स्पीकर जो होते हैं ना, वो लोकसभा के सदस्य होते हैं, लेकिन राज्यसभा के जो चेयरपर्सन होते हैं वो तो राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं, तो वो वोट नहीं देंगे। और ये बात बड़े ध्यान से देखिएगा, जब भी किसी तरीके के उल्टे पुल्टे उटपटांग क्वेश्चन बनाए तो एक कंसेप्ट अपने मन में क्लियर कर लीजिए, चूंकि राज्यसभा के सदस्य राज्यसभा के सभापति नहीं होते हैं तो वो वोट नहीं देंगे, किसी भी तरीके के वोटिंग में भाग नहीं लेंगे। और चूंकि लोकसभा के अध्यक्ष लोकसभा के सदस्य होते हैं तो किसी भी तरीके के वोटिंग में भाग ले सकते हैं, लेकिन निर्णायक रूप में, यानी अंतिम समय में। इस बात को अपने कॉपी में लिख लेना बेटा, ये क्वेश्चन गलत ना हो। चलिए कॉन्सेप्ट में साथ साथ बताते हुए चलता हूँ। अगला बात है कि वो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करते हैं, संयुक्त बैठक की। अब संयुक्त बैठक के बारे में हमने पहले भी बात किया, अभी भी बात करते हैं कि ज्वाइंट सीटिंग क्या होती है। तो जब भी दो सदन के बीच में गतिरोध हो जाए, मेरी बात अच्छे तरीके से समझिएगा और मैं एक एक पॉइंट यहाँ पे लिखा हूँ और उसको समझाते हुए चलता हूँ, ठीक है। जब भी दो सदन के बीच में गतिरोध हो जाए तो उस गतिरोध के आ, आ, के समय, यानी कि गतिरोध हो तो राष्ट्रपति, दो तीन क्वेश्चन एग्जाम का निकल रहा है यहाँ से, तो राष्ट्रपति के पास इस बात का अधिकार होता है कि वो संयुक्त बैठक बुलाए। तो संयुक्त बैठक का मतलब क्या है कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों एक साथ बैठ जाएंगे, तो यह अधिकार किसका होगा? राष्ट्रपति का, ध्यान रखिएगा। लेकिन उस संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? तो लोकसभा के अध्यक्ष करेंगे, यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, लेकिन संयुक्त बैठक को बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। और ये कब होता है? तो जब दो सदनों के बीच में गतिरोध हो जाए तब होता है। तो ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा, इसको पॉइंट को अच्छे तरीके से बनाइएगा, आप अपने कॉपी में गलती नहीं कीजिएगा। ये बात समझ में आ गया पक्का ना? चलिए, अगर ये बात आपको समझ में आ गया तो मैं आगे आपको बताऊं कि संयुक्त बैठक में जो निर्णय होता है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, मैं सारी बातें आप अपने कॉपी में लिखो बेटा, ठीक है। संयुक्त बैठक का जो निर्णय होता है वो साधारण बहुमत से होता है, साधारण बहुमत से। तो यहाँ पे लिख देता हूं मैं ज्वाइंट सेशन, ठीक है। कौन बुलाता है? Call by president. अध्यक्षता कौन करता है? अध्यक्षता तो प्रिसाइज बाय स्पीकर। स्पीकर का मतलब ही होता है लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है। और तीसरा पॉइंट है कि यहाँ पे निर्णय कैसे होता है? Decision by simple majority, by simple majority. ये सारी बातें हमने आपको बताया बाय सिंपल मेजोरिटी। तो सिंपल मेजोरिटी से क्या होगा? इसका निर्णय होगा। ज्वाइंट सेशन की बात हम लोगों ने किया था, ठीक है, ज्वाइंट सेशन, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा, बहुत गौर से समझिएगा। और इसका आर्टिकल शायद 108 है, ठीक है, आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में बात करते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है, हालांकि विधेयक पढ़ाएंगे अभी तो उसमें भी हम बात करेंगे कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये निर्णय कौन लेता है, लोकसभा के अध्यक्ष। और ये क्वेश्चन एग्जाम में एक हज़ार बार बना है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है नहीं, ये निर्णय कौन लेगा, तो लोकसभा के अध्यक्ष लेंगे ये निर्णय, ठीक है। और धन विधेयक को हमेशा कहाँ लाया जाता है, लोकसभा में, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है। किसकी अनुमति से लाया जाता है, राष्ट्रपति की अनुमति से लाया जाता है, ये भी एग्जाम क्वेश्चन एग्जाम का है। और ये सारी बातें अभी तुरंत चर्चा करेंगे, मैं पहले बता देता हूँ ताकि आपको जब दोबारा चर्चा करूँ तो वो रिवीजन हो जाए। और ये बहुत ज़रूरी है कि क्लास में ही आपका रिवीजन हो ताकि खोपड़िया अच्छे तरीके से आपका चले। चलिए आगे बात करते हैं, उनको हटा कैसे सकते हैं, तो लोकसभा में पूर्ण बहुमत के आधार पर उनको हटा सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम का क्वेश्चन आपका नहीं बनेगा, लेकिन अगर कभी बन जाए तो आप ये करेंगे कि उनको हटाने के लिए आपको पूर्ण बहुमत यानी कि लोकसभा के कुल सदस्यों का बहुमत, जिसको साधारण बहुमत कहते हैं, सिंपल मेजोरिटी जो मैंने आपको समझाया था वो होता है। तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं सिंपल मेजोरिटी। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, पीडीएफ आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा और मैं आपको समझा रहा हूँ, उसमें कलम आप चलाते रहिए। कलम चलाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी बातें बिना लिखे हुए मैंने समझा दिया है। कल को आप ये ना कहेंगे कि एग्जाम का क्वेश्चन नहीं बना, क्योंकि फिर मैं आपको प्रूफ के तौर पे बता दूंगा वीडियो का कि हाँ एग्जाम का क्वेश्चन मैंने यहाँ पे आपको समझा दिया था। इनके वेतन कहाँ से मिलते हैं, तो इनके वेतन संचित निधि से मिलते हैं, संचित निधि से। यही बात ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन एग्जाम का है, वीवीआई है कि इनके वेतन संचित निधि से मिलते हैं। हाँ, हम एक बार जो है ना सारे निधियों का बना करके आपको बताऊंगा, आकस्मिकता निधि, संचित निधि, सारे हम बात एक बार कर लेंगे आपसे। चलिए, इनका हायरार्की में इनका स्थान क्या है, तो हायरार्की में इनका स्थान सातवां है, सेवेंथ पोजीशन है हायरार्की में इनका स्थान। यही क्वेश्चन एग्जाम का कई बार पूछा है कि हायरार्की में स्थान कितना है, तो सातवां है, सेवेंथ पोजीशन है। तो ये लोकसभा के अध्यक्ष की बहुत सारे पावर्स हैं जो हमने यहाँ पे बताया, और मैंने आपको बताया कि वो अपने सदन का हीरो होते हैं। हीरो इस वजह से होते हैं क्योंकि वो जो चाहते हैं वही सदन में होता है, तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। अब हम लोकसभा के अध्यक्ष से आगे बढ़ते हैं और हम लोग स्पीकर के बारे में बात करते हैं कि कौन-कौन स्पीकर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा ये स्पीकर है और इनका कार्यकाल है, है ना। दो पार्ट में मैंने बनाया है क्योंकि वीडियो में एक ही में दिक्कत हो रहा था। तो सबसे पहले कौन है, गणेश वासुदेव मावलंकर, जी वी मावलंकर, और यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। दूसरे कौन है, एम ए आयंगर, तो ये दूसरे हैं। बाकी आप देख लीजिए बहुत सारे स्पीकर हैं, है ना। हुकुम सिंह है, नीलम संजीव रेड्डी है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि इनमें से कौन लोकसभा के स्पीकर नहीं रहे हैं और चार ऑप्शन बना दे, तो उसके लिए ये क्वेश्चन है। हालांकि इसको याद रखना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर आप कोशिश करें तो याद रह सकता है कि पहले स्पीकर, पहले स्पीकर से तो क्वेश्चन बना है तो उसको तो याद रखना पड़ेगा कि गणेश वासुदेव मावलंकर है, ठीक है। जी वी मावलंकर अहमदाबाद से चुन करके आए थे, है ना, नाइनटीन फिफ्टी टू से नाइनटीन फिफ्टी सिक्स। और इससे ये भी पता चल जाता है कि पहले लोकसभा कब बना था, जो फर्स्ट लोकसभा है वो कब बना था, तो नाइनटीन फिफ्टी टू में। उसी तरीके से जब हमने राज्यसभा में बताया था तो वहाँ भी बताया था कि पहले राज्यसभा कब बना था, तो उस डेट को भी याद रख लीजिएगा।
चलिए, तो ये बात समझ में आ गया। तो अब इससे आगे भी एक और लिस्ट है, वो भी आप देख लीजिए कि रूबी लाया, शिवराज पाटिल, पी ए संगमा, बाल योगी, मनोहर जोशी, सोमनाथ चटर्जी, मीरा कुमार, सुमित्रा महाजन और ओम बिरला। चूँकि ओम बिरला अभी तक है तो ओम बिरला, तो ध्यान रखिएगा ये आपके लिस्ट है। इस लिस्ट को आप हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे अपने तरीके से लिख लीजिएगा, ध्यान में रखने की कोशिश कीजिएगा जिस तरीके से लिस्ट मैंने प्रोवाइड किया है। अब आगे बढ़ते हैं पार्लियामेंट्री टर्म के बारे में, यानी कि संसदीय कुछ व्यवस्थाओं के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला स्थगन की व्यवस्था, एडजर्न। एडजर्न क्या होता है, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ उसको आप पढ़ लीजिएगा हिंदी इंग्लिश दोनों में। एडजर्न क्या होता है, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। एडजर्न होता है कि जब लोकसभा को समाप्त किया जाए, यानी कि लोकसभा को समाप्त नहीं स्थगित किया जाए, नाम से भी पता चल रहा होगा, कुछ समय के लिए। यहाँ पे लिखा हुआ है ना कुछ समय के लिए, यानी कि आवर्स, डेज, वीक, कुछ समय के लिए किसी कारण से स्थगित कर दिया जाए। अब कारण क्या हो सकता है, कारण कुछ भी हो सकता है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल समझाता हूँ। मान के चलो कि लोकसभा में गतिरोध हो गया, कुर्सी उर्सी फेंका फेंकी हो रहा है, गाली गलौज हो रहा है, एक दूसरे को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, हाथापाई कर रहे हैं, तो ऐसे में लोकसभा के अध्यक्ष के पास कोई चारा नहीं चलता और कुछ घंटों के लिए, हो सकता है एक दिन के लिए, हो सकता है दो दिन के लिए स्थगित कर दे। हाँ, अनिश्चित काल के भी स्थगन कर सकते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। तो ये लोकसभा के अध्यक्ष का पावर है कि वो स्थगित करे कुछ समय के लिए, दिन के लिए, हफ्ता के लिए या अनिश्चित काल के लिए, यानी कि सैनेडाई, यहाँ पे लिखा हुआ है एडजर्न सैनेडाई, यानी कि अनिश्चित काल के लिए भी ये स्थगित कर सकते हैं। तो क्वेश्चन ये बनेगा कि स्थगित करना यानी एडजर्न करने का पावर किसके पास है, तो लोकसभा के अध्यक्ष के पास है एडजर्न करने का पावर, लोकसभा के अध्यक्ष के पास एडजर्न करने का पावर है, ठीक है ना। और स्थगन किस लिए होगा, मैंने एक एग्जांपल बताया उस वजह से, यानी कि गतिरोध हो जाए, मतलब लोकसभा चल नहीं रहा। आप जानते हैं, आप लोकसभा में देखते हैं कि किस तरीके से गतिरोध होता है, तो लोकसभा चल ना पाए तो फिर क्या करेंगे, करना ही पड़ेगा, ठीक है, एडजर्न। उसके बाद एडजर्न के बाद दूसरा आता है सत्रावसान, प्रोरोगेशन। प्रोरोगेशन करने का अधिकार किसके पास है, तो राष्ट्रपति के पास है। ये क्या होता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में क्या पूछा है कितने बार, मतलब सत्र को समाप्त करना। सत्रावसान का मतलब होता है सब सत्र का अंत, लिखा हुआ है ना end of session, end of session. अब यहाँ पे पॉइंट है कि सेशन कितने, तो यहाँ पे अगला टॉपिक भी मिल जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे सेशन बताता हूँ सेशन कितने हैं। तो सेशन तीन है, तीन सेशन है। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आए हैं, मैं सबको सॉल्व कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे आगे यहाँ पे लेके चलता हूँ, ठीक है। सेशन तीन है, तीन सेशन है, कौन कौन सा है, तो देखो एक है budget session, budget session, budget session के बाद कौन सा सेशन आएगा, मॉनसून सेशन, उसके बाद कौन सा सेशन आएगा? विंटर सेशन। विंटर सेशन ध्यान ध्यान दीजिएगा, बजट सेशन एक फरवरी को शुरू होता है और ये लगभग अप्रैल तक चलेगा, अप्रैल तक, ठीक है। बजट सेशन लिखा हुआ मिल जाएगा आपको। मानसून सेशन कब चलेगा? तो जून से शुरू होगा, जून जुलाई से अगस्त सितंबर तक चलेगा। और विंटर सेशन नवंबर दिसंबर, कभी कभी दिसंबर जनवरी भी हो सकता है। तो ये ये जो ये तो फिक्स है एक फरवरी, बजट सेशन का एक फरवरी तो फिक्स है, बाकी दोनों में एक आध महीना आगे पीछे हो जाता है, दस दिन पंद्रह दिन आगे पीछे हो जाता है। तो इसको लेकर के मन में कभी कोई बात नहीं रखिएगा। जैसे देखिए नवंबर दिसंबर में बोलता हूँ और दिसंबर में विंटर सेशन को शुरू करते हैं, तो ये भी बात है ना, दिसंबर से जनवरी तक चलाएंगे, हो सकता है, इसमें कोई बात नहीं है। तो सेशन कितने होते हैं मुख्य रूप से? तीन। अब अगला क्वेश्चन ये बोलेगा बाध्यता के रूप में क्वेश्चन कैसे बनाएगा वो मैं बताता हूँ, और क्वेश्चन एग्जाम में बना है कि एक साल के अंदर कितने सेशन बुला सकते हैं, मतलब कम से कम, कम से कम कितने सेशन, तो दो सेशन विद इन वन ईयर। एक साल के बाद के अंदर कितने सेशन? दो सेशन विद इन वन ईयर। लेकिन यही अगला क्वेश्चन क्या बन जाता है वो देखिए, सेशन कितने होते हैं, तो तीन। अगला क्वेश्चन, यहां पे एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, दो सेशन के बीच में मैक्सिमम ड्यूरेशन यानी मैक्सिमम अंतराल कितना होगा, डिफरेंस सिक्स मंथ, मैक्सिमम जो डिफरेंस होगा सिक्स मंथ। तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हमने सेशन से, तीन क्वेश्चन, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सत्रावसान, तो सत्र को शुरू राष्ट्रपति शुरू कर सकते हैं और खत्म भी कर सकते हैं। राष्ट्रपति से यह भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है, वो भी बता दूं कि ये सत्र को बुलाते हैं और सत्र को समाप्त करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा राष्ट्रपति जी के बारे में दोनों पॉइंट है। सत्र को बुलाएंगे भी और सत्र का समाप्ति भी करेंगे, यानी कि बुलाने के समय भी अभिभाषण देके बुलाएंगे और समाप्ति के समय भी अभिभाषण देकर के सत्र को क्या करेंगे, समाप्त करेंगे। ये राष्ट्रपति जी के बारे में पॉइंट है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। अब चलते हैं विघटन यानी कि डिजोल्यूशन के बारे में। विघटन, विघटन सबसे पहला क्वेश्चन तो यह है कि विघटन किसका होता है। हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं डिजोल्यूशन, इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। विघटन किसका होता है, तो विघटन हमेशा लोकसभा का लिए होता है। किसका होता है? लोकसभा का। विघटन कभी भी राज्यसभा का नहीं होता। इस जगह पे मैं बहुत सारा कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं, बड़ा गौर से सब समझिएगा। विघटन हमेशा लोकसभा का होगा, राज्यसभा का नहीं होगा। एक, विघटन होने के कारण क्या होगा, ठीक है, कारण क्या होगा, तो विघटन होने के दो कारण हो सकते हैं। एक, कार्यकाल का पूरा होना यानी टेन्योर पूरा हो जाना, कार्यकाल का पूरा होना, ठीक है, पूरा होना पहला कारण हो सकता है। और दूसरा कारण जो विघटन का होगा वो हो सकता है कि अविश्वास प्रस्ताव आ जाए। अविश्वास प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव का मतलब होता है कि सरकार का गिर जाना, सरकार का गिरना। ये दो बातें यहाँ पे हमने यहाँ पे लिखा है, सरकार का गिरना। दो बातें यहाँ पे हो गई, यानी कि विघटन किसका होगा, लोकसभा का। विघटन का कारण क्या होगा, कार्यकाल का पूरा हो जाना, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और अविश्वास प्रस्ताव सरकार का गिर जाना। तो अगर कार्यकाल का पूरा हो गया और कार्यकाल कितना है, पाँच वर्ष, तो उसके बाद क्या हो जाएगा, नया सरकार आ जाएगा, नई नई चुनाव होगा, नए सरकार आ जाएंगे, बात खत्म। लेकिन जब अविश्वास प्रस्ताव की बात होती है तो इस इसमें क्या होगा, यहाँ पे ये बात अविश्वास प्रस्ताव में, तो हम लोग अब अविश्वास प्रस्ताव को थोड़ा सा पढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है, देखिए कैसे घुमा घुमा के मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। ओके, विघटन किसका होगा, लोकसभा का। अब इस, अब चूंकि विघटन लोकसभा का होगा तो अविश्वास प्रस्ताव कहाँ कहाँ होगा, लोकसभा में। राज्यसभा में विघटन राज्यसभा का होगा क्या, नहीं, तो अविश्वास प्रस्ताव राज्यसभा में आएगा नहीं, तो अविश्वास प्रस्ताव कहाँ आएगा, तो लोकसभा में आएगा, लोकसभा में आएगा, ठीक है, लोकसभा में आएगा अविश्वास प्रस्ताव, ठीक है, कहाँ आएगा, लोकसभा में आएगा। मेरी बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए एक दूसरा, अविश्वास प्रस्ताव होता क्या है, तो अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है कि अगर विपक्षी पार्टी को लाएगा कौन, तो विपक्षी लाएगा, विपक्षी पार्टी, विपक्षी पार्टी लाएगा अविश्वास प्रस्ताव। होता क्या है ये समझिए, मान के चलो यहाँ पे एग्जाम, यहाँ पे समझाता हूँ, मान के चलो कि बीजेपी अभी क्या है, शासन में है, बीजेपी क्या है, अभी शासन में है, और लो कांग्रेस को ये लग जाए कि उसके पास बहुमत नहीं है, कहाँ, लोकसभा में, तो लोकसभा में बहुमत नहीं है तो वो अविश्वास प्रस्ताव ले आएगा, ठीक है, अविश्वास प्रस्ताव, नो कॉन्फिडेंस मोशन बोलते हैं इसको बेटा, अविश्वास प्रस्ताव ले आएगा, ठीक है, बहुमत नहीं है। अब जब बहुमत की बात आई तो यहाँ पर भी कुछ बातें मैं आपको बता दूं, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप करेंगे कि हम क्लियर करते हुए। अविश्वास प्रस्ताव आ जाएगा तो बहुमत का क्या मतलब है, तो बहुमत का मतलब यह है कि लोकसभा में आपके पास आपके सरकार चलाने के लिए सीटों की संख्या, तो भारत में सरकार बनाने के लिए सीटों की संख्या कितनी चाहिए, तो 273 चाहिए, 272, यानी दो सौ बहत्तर, बहत्तर प्लस लिखते हैं, कोई कोई, कोई सर बताएंगे 272 प्लस। इसका क्यों, क्या मतलब क्या होता है, तो देखो इसका मतलब ये होता है कि 545 से दो भाग दे दो तो दो, दो दूना चार, एक आएगा, सात दूना चौदह, फिर दो दूना चार, दो सौ बहत्तर प्लस वन, तो दो सौ बहत्तर प्लस अगर सीट यानी दो सौ तिहत्तर सीट से ज़्यादा सीट आ जाए, ठीक है, तो आप बहुमत में हैं। तो अगर अब बहुमत समझ में आ गया, समझ में आ गया ना बहुमत। तो अगर कांग्रेस को ये लगे कि नहीं बीजेपी के पास सदन में बहुमत नहीं है, कौन से सदन में, लोकसभा में बहुमत नहीं है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, अविश्वास प्रस्ताव लेके आ जाएगा। तो अविश्वास प्रस्ताव लाएगा तो किस आधार पर लाएगा, तो एक कहानी की तरह बताता हूं कि वो जाके अध्यक्ष को कहेगा, लोकसभा के स्पीकर को, कि हमको अविश्वास प्रस्ताव लाना है, किसके खिलाफ में, तो सत्ता पार्टी के खिलाफ में, यानी कि बीजेपी के खिलाफ में। मैं एग्जाम्पल एक्चुअल इसलिए ले रहा हूं क्योंकि जो शासन में है उसी के बारे में बात कर रहा हूं। तो लोकसभा के अध्यक्ष कहेंगे आपको कितने मेंबर पीढ़ी सपोर्ट में चाहिए, फिफ्टी मेंबर सपोर्ट में, पचास मेंबर आपको प्री सपोर्ट चाहिए, फिफ्टी मेंबर। ये क्वेश्चन एग्जाम का बनना है कि कितने मेंबर चाहिए प्री सपोर्ट में, तो पचास मेंबर चाहिए। ये बात को ध्यान रखिएगा बेटा, पचास मेंबर प्री सपोर्ट, ठीक है ना। चलिए अब अगर ये बात हो गया तो अब यहाँ पे पचास मेंबर के प्री सपोर्ट भी मिल गया कांग्रेस को। अब ये बहुमत लेके आ, क्या बोलता है, विश्वास प्रस्ताव लेके हाउस में आ गया। कौन से हाउस में, लोकसभा में, ठीक है। अब हाउस में आ गया तो यहाँ पे क्या होगा, वोटिंग होगा। वोटिंग यहाँ पे लिख देता हूं मैं, वोटिंग, यहाँ पे वोटिंग होगा। वोटिंग हुआ, अब अगर वोटिंग हुआ यहाँ पे तो ध्यान दीजिएगा कि वोटिंग में दो बातें हो सकती है। वोटिंग में या तो जीत जाएगा बीजेपी, अगर बीजेपी जीत गया यानी कि दो सौ तिहत्तर सीट ले आया तो कंटिन्यू रहेगी उसकी सरकार, लेकिन अगर हार गया तो यहाँ पे क्या होगा, सरकार भंग हो जाएगी, भंग हो जाएगी यानी कि डिसॉल्व हो जाएगी। क्या, सरकार, सरकार भंग हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। तो डिसॉल्व हो जाएगी तो यहाँ पे क्या होगा, तो इलेक्शन होगा, इलेक्शन होके नया सरकार बनेगा। इलेक्शन होके क्या होगा, नई सरकार बनेगी। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर बढ़ता हूँ, नई गवर्नमेंट बनेगी, नई गवर्नमेंट, ठीक है, नई सरकार बनेगी। लेकिन दूसरा भी एक रास्ता है। दूसरा रास्ता क्या है कि कांग्रेस से पूछा जाएगा कि आप नया सरकार बनाएंगे क्या, मतलब आप सरकार बनाएंगे, तो कांग्रेस अगर हाँ कह दिया कि हाँ सरकार बनाएंगे तो वो सरकार बनाएगी। लेकिन यहाँ पर फिर वोटिंग होगा, फिर वोटिंग होगा। तो आप बोलेंगे कि सर जब यहाँ पे वोटिंग हो गया और सरकार भंग हो गई तो इसका मतलब कांग्रेस के साथ बहुमत है, तभी तो सरकार भंग हो गई। मेरी बात समझिएगा। तो लोकसभा के अध्यक्ष ये नहीं मानती है। लोकसभा के अध्यक्ष ये कहते हैं कि देखो सरकार को गिराने के लिए आपने गिरा लिया, लेकिन सरकार बनाने के लिए आपको फिर से वोट में बहुमत साबित करना पड़ेगा, क्योंकि गिराने के लिए हो सकता है जो लोग आपको साथ दे, बनाने के लिए आपका साथ नहीं दे, क्योंकि यहाँ पे हितों का टकराव होता है, क्लैश ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो फिर से वोटिंग कराओ और इस बार अगर वोटिंग में आप ले आए तो हम सरकार बनने देंगे। तो फिर से वोटिंग होगा। अगर वोटिंग में जीत गया, मैं यहाँ पे लेता हूँ जीत गया, तो कांग्रेस सरकार बना लेगी और जितने समय, कितने समय के लिए बनाएगी, rest of the time, rest of the time, यानी कि अगर बीजेपी एक साल तक गवर्नमेंट चलाई है तो कांग्रेस अगले चार साल तक के लिए बनाएगी, यानी कि दोनों मिलाकर के पांच साल होगा। लेकिन अगर कांग्रेस हार गई तो इलेक्शन का जो एक प्रावधान खुला हुआ था वो तो होगी, और इलेक्शन के बाद नई गवर्नमेंट होगी।
तो जो अविश्वास प्रस्ताव आता है वो क्या होता है वो बताते हैं। अविश्वास प्रस्ताव हमेशा लोकसभा में आता है। कितने मेंबर की जरूरत होती है? 50 मेंबर की जरूरत होती है। और अविश्वास प्रस्ताव लाता कौन है? विपक्षी पार्टी लाता है। उसमें होता क्या है कि वोटिंग होती है। वोटिंग में जो सरकार बनाने के लायक बहुमत है वो कितना है? दो सौ तिहत्तर। तो सरकार बनाने के लायक जो बहुमत है, अगर वो बहुमत को पा लेता है विपक्षी तो सरकार भंग हो, भंग हो जाती है, सरकार उतना बहुमत मिल नहीं पाता है, ठीक है, तो सरकार भंग हो जाती है। लेकिन अगर सरकार भंग ना हुई तो सरकार चलती रहेगी। अच्छा, सरकार अगर भंग हो जाए तो क्या होगा? तो इलेक्शन होगा, नई सरकार बनेगी। लेकिन दूसरा रास्ता भी है, दूसरे पार्टी को वहां पे राष्ट्रपति बुलाएंगे कि क्या आप सरकार बनाएंगे। अगर दूसरा पार्टी कहा कि हाँ हम सरकार बनाएंगे, तो अगर सरकार बनाने के लिए तैयार है तो फिर से वोटिंग कराने के लिए कहेंगे राष्ट्रपति की वोटिंग करवाओ और बहुमत साबित करवाओ। अगर वोटिंग में बहुमत साबित हो गया तो जो समय बचा है उसमें दूसरा पार्टी सरकार बना लेगी। लेकिन अगर वो वोटिंग नहीं साबित कर पाया, यानी दो सौ तिहत्तर सीट नहीं ले पाया, तो इलेक्शन होना शुरू हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि अविश्वास प्रस्ताव हमेशा लोकसभा में आता है, 50 मेंबर की जरूरत पड़ती है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ में ध्यान में रखिएगा। और ये वोटिंग और सरकार भंग होने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पे हमने आपको बताया। अब इसको एग्जाम्पल समझेंगे तो कर्नाटका में, बिहार में, हर जगह ये एग्जाम्पल होते हैं। चूंकि कर्नाटका और बिहार राज्य सरकार की बात है, यानी विधानसभा की बात है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है विधानसभा हो या लोकसभा, यहाँ पे बात एक जैसी ही होती है, कानून एक जैसा ही होता है, व्यवस्था एक जैसा ही होता है। वो राज्य लेवल पर होता है और वो केंद्र लेवल पर होता है। तो इसको लेकर के मन में परेशानी कभी आप ध्यान में नहीं रखेंगे। तो अविश्वास प्रस्ताव विघटन के बारे में बात करने का मेरा यही मतलब था, ये भी बात मैं आपको बता दूं। तो बेसिकली मैं बात क्या करने वाला था, विघटन, और ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, ये बात आप जानते हैं। अविश्वास प्रस्ताव के बारे में बताएं, मिनिमम 50 मेंबर की जरूरत होती है। और हाँ, दो अगर एक बार जैसे हाँ यहाँ पे ये क्वेश्चन एग्जाम का है, इसको वीवीआई कर देता हूँ और इसको मैं समझाता हूँ। अगर एक बार आप अविश्वास प्रस्ताव ले आए और उसको पे वोटिंग हो गया, तो क्या दूसरे बार अविश्वास प्रस्ताव तुरंत लेके आ जाएंगे? तो नहीं, छह महीने के बाद ही आप दूसरे बार अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं। यानी कि एक बार अगर आप हार गए हैं अविश्वास प्रस्ताव में तो आप हार गए हैं, अब दूसरे बार अविश्वास प्रस्ताव छह महीने बाद ही ले लेके आएंगे। तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा अविश्वास प्रस्ताव को लेकर के। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारी बातें आपको अविश्वास प्रस्ताव से बताया है, इसको आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा अच्छे तरीके से। आगे हम बढ़ते हैं, अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम का क्वेश्चन है दोनों ही। एग्जाम का क्वेश्चन क्या है कि council of minister collectively responsible for Lok Sabha, यानी कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के उत्तर प्रति उत्तरदायी होता है। इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब यह है, बड़ा अच्छा मतलब है, बड़ा तरीके से और सब समझा दिया हूं, बस मुझे बताना है वो ये है कि अगर लोकसभा भंग हो जाती है तो जितने मंत्री है वो रहेंगे कि नहीं रहेंगे? तो नहीं रहेंगे, यानी कि नया आ, क्या बोलते हैं, चुनाव होगा, नया लोकसभा बनेगा, नए मंत्रिमंडल का गठन होगा, तो पुराने मंत्रिमंडल क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। तो जब पुराने मंत्रिमंडल बेटा समाप्त हो जाएंगे तो ये ये कहना चाहता है कि मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी है, लोकसभा का। लोकसभा समाप्त, मंत्रिमंडल समाप्त, मंत्री मंत्रिपरिषद समाप्त या मंत्रिमंडल समाप्त, समझ गए ना। तो किसके प्रति उत्तरदायी हुआ, लोकसभा के प्रति। लेकिन अगर एक मंत्री कहीं जाता है तो क्या लोकसभा समाप्त हो जाती है? नहीं, नहीं समाप्त होती है। क्या लोकसभा के समाप्त होने से एक मंत्री समाप्त होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता है, सारे मंत्रिपरिषद समाप्त हो जाएंगे। तो इंडिविजुअल जो मंत्री होता है उसकी पद की समाप्ति राष्ट्रपति की इच्छा पर निर्भर करता है। अगर राष्ट्रपति उसको पद से हटाते हैं तो वो हट जाएंगे। तो मंत्री व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है, राष्ट्रपति के प्रति। तो ध्यान रखिएगा, मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी है, लेकिन सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है, लोकसभा के प्रति। और ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम का बना है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब जरा मंत्री और मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल में हम एक, आपको अंतर बता दें और उस अंतर को बड़े गौर से समझिएगा। यहाँ पे मेरे पास स्पेस है, मैं इस स्पेस का यूज करके समझा देता हूँ, वेन डायग्राम बनाता हूँ। देखो ये पूरा का पूरा मिनिस्टर ऑफ काउंसिल है, minister of minister of council है, जिसको आप मंत्री परिषद कहते हैं, मिनिस्टर ऑफ काउंसिल, मंत्री परिषद। और इसी मंत्री परिषद के अंदर में मंत्रिमंडल होते हैं, यानी कि मंत्रिमंडल होते हैं, कैबिनेट जिसको बोलते हैं इंग्लिश में कैबिनेट, मंत्रिमंडल। यहाँ पे कैबिनेट और मिनिस्टर ऑफ काउंसिल लिखा है, ठीक है, कैबिनेट होता है। तो यानी कि ऑल द कैबिनेट, जो अगर रीजनिंग पढ़े होंगे तो ऑल द कैबिनेट जो है ना वो क्या होता है, मंत्री मिनिस्टर ऑफ काउंसिल के अंतर्गत होते हैं। लेकिन क्या सारे मिनिस्टर ऑफ काउंसिल के मिनिस्टर कैबिनेट होंगे? नहीं। वेन डायग्राम समझ में आ गया ना। और इसी में एक होता है स्वतंत्र प्रभार, यानी कि स्वतंत्र प्रभार होता है एक, और इसी में एक होता है स्टेट, राज्य, स्टेट मिनिस्ट्री, ठीक है। तो ये एक दो तीन, तीन तरीके की मिनिस्ट्री बन के क्या बनता है, मिनिस्टर ऑफ काउंसिल। और तीनों अलग अलग होते हैं, स्वतंत्र प्रभार वाले अलग होते हैं, राज्य मिनिस्ट्री अलग होते हैं और कैबिनेट अलग होता है। हाँ, ये हो सकता है कि कुछ स्टेट मिनिस्ट्री को स्वतंत्र प्रभार कर दे, तो ये वेन डायग्राम कैसे बनेगा, तो ये वेन डायग्राम ऐसे बन जाएगा, ठीक है, ऐसे बन जाएगा। तो कुछ स्टेट मिनिस्ट्री को स्वतंत्र प्रभार दिया जा सकता है, ये हो सकता है, लेकिन कैबिनेट वाला बिल्कुल अलग होता है। और कैबिनेट को किचन कैबिनेट भी कहते हैं। इंदिरा गांधी जी के समय में ये बहुत ज़्यादा टर्म आया था किचन कैबिनेट, चूंकि इंदिरा गांधी महिला थी तो इसलिए किचन कैबिनेट कह दिया गया था। ये सब बुद्धिजीवी लोगों का एक है ना इंटेलेक्चुअल बदमाशी इसको बोलते हैं। आप लोग नहीं समझते हैं कि जो इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं, बुद्धिजीवी, कितने बदमाशी करते हैं। तो चूंकि इसको इंटेलेक्चुअल बदमाशी बोलते हैं, व्हाइट कॉलर बदमाशी बोलते हैं, तो आप इसको आ, आ, नहीं ध्यान देते हैं। लेकिन वही जो दूसरे लोग करते हैं उसको समझ लेते हैं तो बदमाश है। तो ध्यान रखिएगा, तो ये कैबिनेट और स्वतंत्र प्रभार और स्टेट मिनिस्ट्री, इस सबको मिलाकर के मिनिस्टर ऑफ काउंसिल बनते हैं और ये अलग अलग है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर आपका रीजनिंग अच्छा है तो इस वेन डायग्राम को आप अच्छे तरीके से समझ लेंगे, ठीक है। वेन डायग्राम जो बना है उसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। अगर Venn diagram cabinet, minister of council, स्वतंत्र प्रभार और स्टेट मिनिस्ट्री दे दे तो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, पक्का। अब बाकी चीज आप खुद समझदार है, इसको आप समझ लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन आवर के बारे में बात कर रहे थे, यानी कि प्रश्न काल के बारे में बात कर रहे थे, तो ध्यान दीजिएगा <clears throat> प्रश्न काल ये क्या है, तो first hour of every parliamentary sitting, यानी कि जो संसदीय बैठक होता है उसका पहला घंटा जो होता है ना वो क्वेश्चन आवर होता है, यानी कि प्रश्न काल होता है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। अब होता क्या है कि इसमें तीन तरीके की प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा है। एक होता है स्टार्ड क्वेश्चन, स्टार क्वेश्चन यानी कि जिसका आंसर आपको ओरली देना जरूरी है और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं स्टार्ट में, तारांकित प्रश्न में। अब ये ओरल आंसर और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन का मतलब क्या होता है, तो एक एग्जांपल बताते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि कोई पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री है या कोई एजुकेशन मिनिस्ट्री है, तो एजुकेशन मिनिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया कि आपने जो नीति बनाया था या आपने स्कूल कॉलेज बनाने की बात की थी, अब वो कॉलेज बनी नहीं है या कॉलेज को लेकर के बात नहीं हुई है, तो एजुकेशन मिनिस्टर खड़ा होकर के जवाब देना शुरू करेंगे कि कॉलेज को लेकर के ये ये डेवलपमेंट किया गया है। तो अगर इस जवाब से संतुष्ट नहीं है जो प्रश्न पूछने वाले, तो खड़ा होकर के दूसरा प्रश्न पूछ सकता है, नहीं सर ये ऐसा ऐसा नहीं है, हम वहां पे गए थे स्थल पे और चीजों को बड़ा अव्यवस्थित हमने पाया है, ऐसा वो प्रश्न फिर दोबारा पूछ सकते हैं। तो फिर से खड़ा होकर के उनके प्रश्नों का जवाब देना है कि नहीं सर वो व्यवस्थित रूप से हो गया था, जमीन को आवंटन या कुछ गाँव वालों की समस्या या फिर वहां के ग्राम प्रधान को लेकर के बात की गई, तो इन सब जगहों चीजों से बात करते करते स्कूल या कॉलेज को बनाने में थोड़ा सा समय लगा है, ऐसा करके वो जवाब दे सकते हैं। तो ये सवाल जवाब की जो घटना है ये कहानी हो सकती है, या इसी को कहते हैं पूरक प्रश्न, प्रश्न पे प्रश्न पूछना। तो स्टार्ट क्वेश्चन का जवाब आपको मौखिक देना है और पूरक प्रश्न पूछ सकते हैं। उसके बाद अनस्टार्ट क्वेश्चन, इसका जवाब लिखित देना है और पूरक प्रश्न आप नहीं पूछेंगे। अब चूंकि जवाब सवाल जो किया उसका जवाब तो आपको लिखित देना है, तो इसमें पूरक प्रश्न कहां से आता है, तो ये बात यहाँ पे समाप्त हो गया। उसके बाद एक होता है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन, यानी कि ये आ, कम समय के लिए, यानी दस दिनों के कम समय में आपको ये क्वेश्चन पूछ लेना है यहाँ पे, और इसका जवाब भी आपको मौखिक ही देना है, यानी कि ओरल देना है, ओरली मौखिक जवाब ही देना है इस शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन को भी। तो क्या बाकी क्वेश्चन जो है ना वो दस दिन से पहले का होता है? तो हाँ, वो क्वेश्चन पहले दे दिया जाता है अध्यक्ष को, अध्यक्ष सारे क्वेश्चन को आ, बदल, मतलब क्या बोलते हैं, अपने सदस्यों के बीच में बंटवा देते हैं और फिर उसके ऊपर में कार्यवाही शुरू होता है। लेकिन शॉर्ट नोटिस में आपको दस दिन के अंदर में क्वेश्चन दे देना है और उसके ऊपर में बात करना शुरू हो जाएगा। तो ये एक पॉइंट था जिसके ऊपर हम बात कर रहे थे।
अब प्रश्न काल के बाद हमारे पास आता है शून्य काल, यानी कि हम लोग जीरो आवर के बारे में बात करते हैं। तो जब जीरो आवर की बात करते हैं, चूंकि एग्जाम में क्वेश्चन आया था, अभी भी बिहार दरोगा वाले में एग्जाम में क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो जीरो आवर की बात करते हैं तो ये प्रश्नकाल के बाद शुरू होता है और इस पे नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रश्न पूछे जाते हैं। नेशनल इंपॉर्टेंस का यहाँ पे लिख देता हूँ, क्वेश्चन कैसा होगा, तो नेशनल इंपॉर्टेंस का, नेशनल इंपॉर्टेंस यानी कि राष्ट्रीय मुद्दों पे प्रश्न पूछे जाएंगे इसके ऊपर में शून्यकाल में। और ये कब शुरू होता है, तो जीरो आवर के प्रश्नकाल के ठीक बाद जीरो आवर शुरू होता है, ठीक है, प्रश्नकाल के ठीक बाद। और ये कितने समय का होता है, तो 30 मिनट का होता है। जीरो आवर किसने नाम दिया है, तो यहाँ पे ध्यान, ध्यान दीजिएगा, मैं एक बार फिर से इसको मिटाता हूं और लिखता हूं, name given by media, name given by media, media के द्वारा नाम दिया गया। अच्छा, जीरो आवर कौन से संसदीय व्यवस्था से लिया गया है, तो भारतीय संसदीय व्यवस्था से, यानी कि भारतीय संसदीय व्यवस्था की देन है, संसदीय व्यवस्था की देन है, भारतीय संसदीय व्यवस्था की देन है, ठीक है, जीरो आवर। तो हमने जीरो आवर के बारे में बहुत सारी बात की, जिसमें हमने आपको प्रश्नकाल, इसका समय बता दिया और मीडिया ने नाम दिया था और इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम का ये देन है, ये जो कॉन्सेप्ट है भारतीय पार्लियामेंट्री सिस्टम ने दिया है जीरो आवर। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन पूछते हैं, बहुत पूछते हैं, नेशनल इंपॉर्टेंस के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, राष्ट्रीय महत्व के प्रश्न, चूंकि लिख के मैं मिटाया था तो मैं फिर से बता लिख दूँ, राष्ट्रीय महत्व के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, हो गया। चलिए अब सेशन की बात करते हैं, यानी कि बजट सेशन। तो सेशन के बारे में जानते हैं कि हम लोगों ने पहले बात किया है, तीन सेशन होते हैं, उसके बारे में अच्छे तरीके से बात किया था कि दो सेशन के बीच में मैक्सिमम कितने समय होंगे, दो सेशन के बीच में मैक्सिमम छः महीने का समय आपको गैप रखना है, ये बात हम लोगों ने बात किया था, तो इसको हम दोबारा बात नहीं करेंगे। तो हम लोग बिल्स के ऊपर बात करने वाले हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम लोग जो है ना मुख्य रूप से चार बिलों की बात करेंगे यहाँ पे, यानी कि ordinary bill, financial bill, money bill और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, ये चार बिल की बात करेंगे। और फिर ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से टेबल से हम आपको समझाए थे, ठीक उसी तरीके से हम इसको समझाएंगे, एग्जाम के क्वेश्चन बनाएंगे आपके साथ। देखिए ये जो बिल्स है यहाँ पे दिख रहा है, ये आपका क्वेश्चन है और ये यहाँ पे इसका कुछ जवाब है जो हम ढूंढने की कोशिश किए अपने इस टेबल के माध्यम से, और एग्जाम के क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करेंगे, एग्जाम के क्वेश्चन ढूंढेंगे। सबसे पहले कि बिल्स का नाम क्या क्या है, तो वो देखिए, एक ऑर्डिनरी बिल लिया हमने, एक फाइनेंशियल बिल लिया हमने, एक मनी बिल लिया है और एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल लिया है, ठीक है। चलो आर्टिकल्स, इन आर्टिकल क्या है, इन बिल का ऑर्डिनरी बिल का कोई आर्टिकल नहीं है, फाइनेंशियल बिल का 117, मनी बिल का 110 और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल का तीन सौ अड़सठ यानी 368, ये आर्टिकल हम लोगों ने बात किया है। यानी कि वित्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा एग्जाम का क्वेश्चन, वित्त विधेयक यानी कि 117 और मनी बिल 110 ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन अधिनियम ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन कई बार आया है इस पॉइंट से, यानी कि इस आर्टिकल से, ठीक है। खास करके सबसे ज़्यादा मनी बिल से आए हैं, तो इसको भी ध्यान में आप रखेंगे, मनी बिल से जो क्वेश्चन आए हैं। चलो आगे बात करते हैं। अब अगला पॉइंट ये है कि कोई भी बिल जो है ना वो किस हाउस में आएगा, तो ये डिपेंड करता है कि बिल को किस प्रकार का है। और यही बात हम यहाँ टेबल के साथ आपको करने वाले हैं। यानी कि जो पहला हाउस होगा वो क्या होगा किसी भी बिल का, फर्स्ट हाउस क्या होगा। तो पहला हाउस देखिए सामान्य बिल का यानी ऑर्डिनरी बिल की हम बात करें तो पहला हाउस हमारा होगा लोकसभा हो या राज्यसभा, मतलब यहाँ पे ईदर है, यानी कि और, सॉरी और की बात कर लेते हैं, या तो लोकसभा होगा या राज्यसभा, पहला हाउस। दोनों में से किसी भी हाउस में पहले लाया जा सकता है कौन सा, ऑर्डिनरी बिल। तो अगर दोनों में से कोई भी हाउस ऑर्डिनरी भी पहला हो सकता है हाउस, तो दूसरा हाउस भी दोनों में से कोई हो सकता है, यानी कि वाइस वर्सा होगा। ये कैसे, तो मान के चलो कि ऑर्डिनरी बिल अगर पहले लोकसभा में आया तो दूसरी बार राज्यसभा में आएगा, और अगर कहीं यहाँ पहले राज्यसभा में आ गया तो दूसरी बार लोकसभा में आ जाएगा। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि ये ये डिपेंड करता है कि ये बिल किस हाउस में आएगा, ठीक है। चलिए अगला है वित्त विधेयक। वित्त विधेयक सबसे पहले किस हाउस में आया, तो लोकसभा में आएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो लोकसभा में अगर वित्त विधेयक पहले आता है तो ध्यान दीजिएगा कि दूसरा हाउस क्या होगा, राज्यसभा होगा। ये भी बात ध्यान में रखिएगा वित्त विधेयक को लेकर के। और वित्त विधेयक का आर्टिकल आपको एकदम ध्यान में रखना है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आर्टिकल से पूछते हैं। 117 आर्टिकल है फाइनेंशियल बिल का, और पहली बार कहाँ आएगा, लोकसभा में, ये बात ध्यान रखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो धन विधेयक है हम उसके बारे में बात कर रहे हैं, यानी धन विधेयक का आर्टिकल देखिए कितना है, 110, और ये पहले किस हाउस में आएगा, लोकसभा में आएगा। और जैसा कि हमने पहले बताया था, जब लोकसभा के अध्यक्ष बताए थे कि लोकसभा के अध्यक्ष तय करते हैं कि कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं है, यानी कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, ये बात हमने आपको बताया था। तो धन विधेयक पहले किस में आएगा, लोकसभा में, उसके बाद दूसरा हाउस कौन सा होगा, राज्यसभा होगा, ये बात समझ लीजिए। अब बात आती है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल भी होना या तो लोकसभा में आएगा या राज्यसभा में आएगा, दोनों में से किसी में आ सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल भी एक पहला हाउस अगर लोकसभा हुआ तो दूसरा हाउस राज्यसभा होगा, अगर पहला हाउस राज्यसभा हुआ तो दूसरा हाउस लोकसभा होगा। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल तीन सौ अड़सठ अपने आप में ये एग्जाम का क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से बड़े गौर से देखिएगा, बड़े अच्छे तरीके से इसको समझिएगा। <clears throat> आगे बढ़े, चलिए अब अगला पॉइंट है कि क्या राष्ट्रपति का परमिशन की जरूरत है, यानी प्रायर परमिशन ऑफ प्रेसिडेंट, क्या बिल में राष्ट्रपति के परमिशन की जरूरत है? तो अगर है तो किस बिल में है और नहीं है तो किस बिल में नहीं है। तो ऐसे देखिए ऑर्डिनरी बिल में राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति जिसको बोलते हैं ना, उसकी जरूरत नहीं है ऑर्डिनरी बिल में। वित्त विधेयक में राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति की जरूरत है और ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद धन विधेयक में भी राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति की जरूरत है और ये तो वीवीआई है। हालांकि पूरा धन विधेयक जो है ना बेटा वो वीवीआई है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिए, एमवीवीआई है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, धन विधेयक में राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति की जरूरत है, संविधान संशोधन अधिनियम में पूर्व अनुमति की जरूरत नहीं है, इसको आप समझिएगा। अब अगला पॉइंट है कि कौन कहाँ पे ज्वाइंट सिटिंग होगा, यानी कि संयुक्त बैठक होगा किस विधेयक पे, तो और सामान्य विधेयक पे हो सकता है, वित्त विधेयक पे हो सकता है, मनी बिल पे नहीं होगा और संविधान संशोधन बिल पे नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। यानी कि जब ज्वाइंट सिटिंग की बात आएगी, जो कि हम लोग पहले बात कर रहे थे, ज्वाइंट सिटिंग की अगर हम बात करते हैं, जिसमें हमने आपको बताया था कि ज्वाइंट सिटिंग हमेशा क्या होता है, दो सदनों के बीच गतिरोध हो जाता है तो उसमें ज्वाइंट सिटिंग को बैठाता है। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष। बार बार इस बात को बोल रहा हूं क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन है। तो अब ज्वाइंट सिटिंग में पहला पॉइंट ये है कि क्या आ, आ, क्या बोलते हैं, ऑर्डिनरी बिल पे ज्वाइंट सिटिंग होगा? तो हाँ होगा। क्या फाइनेंशियल बिल में ज्वाइंट सिटिंग होगा? तो हाँ होगा। क्या मनी बिल में ज्वाइंट सिटिंग होगा? तीसरा मनी बिल तो नहीं होगा। क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल में ज्वाइंट सिटिंग होगा? तो नहीं होगा। ये बात आप समझ लीजिए। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल में भी नहीं होगा। अब यहाँ पे पॉइंट क्या है कि मनी बिल में ज्वाइंट सिटिंग क्यों नहीं होगा? यहाँ पे लिख देता हूं मैं मनी बिल, यानी कि जिसको बोलते हैं धन विधेयक, ज्वाइंट सिटिंग क्यों नहीं होगा मनी बिल में, ये बात मैं आपको बताता हूं। बड़े गौर से समझिएगा, बहुत ध्यान से इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। मनी बिल में ज्वाइंट सिटिंग क्यों नहीं होगा? देखिए मनी बिल में ज्वाइंट सिटिंग इसलिए नहीं होगा, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, क्योंकि मनी बिल में राज्यसभा का अधिकार बहुत कम है। राज्यसभा का अधिकार बहुत कम है, यानी कि अगर कोई भी मनी बिल लोकसभा से पारित हो जाती है तो राष्ट्रपति उसे मैक्सिमम चौदह दिनों तक ही रोक के रख सकता है। यानी कि अगर मनी बिल लोकसभा से पास हो सकता है तो राष्ट्रपति कितने, राज्यसभा कितने दिनों तक? तो चौदह दिनों तक। तो राष्ट्र राज्यसभा चौदह दिनों तक मनी बिल को, मनी बिल को, इसको लिख लीजिएगा बेटा, मनी बिल को रोक कर रख सकता है। ठीक है, रोक के रख सकता है यानी कि पास नहीं करेगा, पारित नहीं करेगा। तो अगर पारित नहीं किया चौदह दिन के बाद भी, तो ये अपने आप चौदह दिन के बाद अपने आप पारित माना जाएगा, अपने आप पारित माना जाएगा, ऑटोमेटिक जो है ना ये क्या हो जाएगा, पारित हो जाएगा राज्यसभा से। तो यानी कि अगर राज्यसभा के मन में बदमाशी आ गया कि हमको मनी बिल के ऊपर में अपना एसेंट नहीं देना है, अपनी सहमति नहीं देना है, तो चौदह दिनों तक ही अपनी असहमति सहमति को नहीं दे सकता है, लेकिन चौदह चौदह से पंद्रहवां दिन जैसे होगा वो ऑटोमेटिक पार हो जाएगा, यानी पारित हो जाएगा। यानी कि राज्यसभा के पास मनी बिल को लेकर के पावर नहीं है। सुझाव दे सकता है, लेकिन सुझाव मांग मानने का जो आ, क्या बोलते हैं पूरा का पूरा अधिकार है वो लोकसभा के पास है, वो माने या नहीं माने, यानी कि बाध्य नहीं कर सकते आप लोकसभा को कि मेरा सुझाव तुम मानो ही। ये बात हम कर रहे हैं मनी बिल के ऊपर में, ये बात कर रहे हैं हम राज्यसभा के पावर के ऊपर मनी बिल में। तो अगर राज्यसभा माने ना माने तो संयुक्त बैठक की यहाँ पर कोई बात होती नहीं है कि भाई संयुक्त बैठक बैठा के राज्यसभा को मना ले, तुम ना मानो मनी बिल ऐसे ही पारित हो जाएगा। अब बात करते हैं संविधान संशोधन विधेयक के बारे में, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, ठीक है, अमेंडमेंट। अगर इसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, राज्यसभा और लोकसभा दोनों के बीच समान रूप से क्षमता है, समान अधिकार है। तो जब समान अधिकार हो जाता है जहां पे, वहां पे आप समझ लीजिए कि आ, समान अधिकार है एक, और दूसरा बात यहां पर यह है कि यहां पे मनाने वाली बात नहीं है। अगर राज्यसभा इनकार कर जाए तो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल समाप्त हो जाएगा, अगर लोकसभा इनकार कर जाए तो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल समाप्त हो जाएगा। तो यहां पर भी संयुक्त बैठक की प्रावधान नहीं है, क्योंकि आप संविधान में अगर संशोधन करने जा रहे हैं तो ये बेटा समझ लो कि आपको दोनों को क्या करना होगा, अपने साथ लेके चलना पड़ेगा, दोनों को अपने साथ लेकर के चलना पड़ेगा जब संविधान संशोधन विधेयक की बात करते हैं तब। तो इसको बड़े गौर से आप समझिएगा, इसको बड़े गौर से आप ध्यान में रखिएगा जब हम बात कर रहे हैं बिल के ऊपर में तब, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए। तो ये बिल था हमारा जिसके ऊपर में आपने बात किया। बिल के बाद हम लोग देख लेते हैं कमिटीज के ऊपर में, ठीक है। देखिए यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आते हैं, चाहे किसी भी एग्जामिनेशन में आप बैठ जाएं, यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आते हैं और क्या आते हैं वो सब हम डिस्कस करेंगे अगले 10 मिनट के अंतर्गत में। आपको देखेंगे कि किस तरीके से समितियों के सारे क्वेश्चन आपको बनते हुए नजर आ जाएंगे, प्लीज़, ठीक है। और ये जो हम आपको बताएंगे ये एसएससी के लिए, रेलवेज़ के लिए, अदर स्टेट लेवल एग्जामिनेशन, चाहे आप किसी भी स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं, वहाँ से एग्जाम का क्वेश्चन पूछता है और उसके लिए बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल। यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं, क्या पूछेंगे वो आपको हम दिखाएंगे। तो हम लोग बात कर रहे हैं संसदीय समितियों के ऊपर, पार्लियामेंट्री कमिटीज़ के ऊपर में। यहाँ पर देखिएगा, जब पार्लियामेंट्री कमिटीज़ की बात करते हैं तो मुख्य रूप से दो प्रकार की बातें यहाँ पे दिखाई देती है। एक दिखाई देती है हमें स्टैंडिंग कमिटी यानी कि अस्थायी समिति, और दूसरी हमें दिखाई देती है टेम्प्रोरी कमिटीज़ यानी कि अस्थायी या तदर्थ समिति।
ये यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा कि यहाँ से क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं उसको एक बार देखिएगा तो आप देखेंगे कि public account committee, estimate committee और पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी, ये तीनों से क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आए हैं, कई बार ही आए हैं। और जो टेम्प्रोरी कमेटी है जिसमें इंक्वायरी और एडवाइजरी कमेटी हमने लिखा है, यहाँ से क्वेश्चन कुछ अलग तरीके से आते हैं। वो क्या आते हैं वो बता देता हूँ मैं। टेम्प्रोरी कमेटी से क्वेश्चन आते हैं कि तदर्थ समिति क्या होती है। हिंदी लिखा हुआ है, हिंदी वाले बच्चे परेशान नहीं होंगे प्लीज, इंग्लिश वाले बच्चे भी परेशान नहीं होंगे। तदर्थ समिति क्या होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो बनते हैं वो क्या बनते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान में देखिएगा। तदर्थ समिति के बारे में ऑप्शन ये बनता है कि एक ऐसा समिति जो किसी कार्य विशेष के लिए एस्टैब्लिश किया एस्टैब्लिश किया जाता है और जब वो कार्य विशेष समाप्त हो जाती है तो उस समिति को भंग कर दिया जाता है। यानी कि ये अस्थाई नहीं है। जहाँ से मैं यहाँ पे लिखा ना अस्थाई, ये अस्थाई नहीं है, ये अस्थाई, देख रहे हैं ना, या तदर्थ है। ये किसी कार्य विशेष के लिए ही एस्टैब्लिश किया जाता है और फिर उसको भंग कर दिया जाता है क्योंकि वो कार्य समाप्त हो गया है, तो ये तदर्थ समिति होती है। यही क्वेश्चन बनता है और यही इसके ऑप्शन में आंसर होते हैं। आंसर के वर्डिंग जो वर्ड है, जो सेंटेंस है, वो अलग तरीके से फॉर्म किया जा सकता है, लेकिन उसका मीनिंग यही निकलेगा कि ये टेम्प्रोरी है, मतलब कि ये परमानेंट टाइप का नहीं है तदर्थ समिति, और किसी कार्य विशेष के लिए ही किया जाता है। एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो बड़ा एक सनसनीखेज एग्जाम्पल आपको देता हूं। आज से लगभग सात आठ साल पहले 2012 की बात है, जब निर्भया वाली कांड हुई थी, आपको ध्यान में आया होगा, और उस समय एक कमेटी बैठी थी जिसका नाम था बर्मा कमेटी, आप लोगों को ध्यान में रहा। तो वो एक क्या है, तदर्थ समिति थी। जो बर्मा कमेटी थी वो क्या थी, एक तदर्थ समिति थी, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट दिया और उस रिपोर्ट का में जो भी प्रावधान उन्होंने दिए, गवर्नमेंट को सुझाया, गवर्नमेंट ने उस प्रावधानों को अडॉप्ट किया, उसमें से कुछ को अडॉप्ट भी किया है। ठीक है, ये अलग बात है, प्रावधानों को अडॉप्ट करना गवर्नमेंट के पास है। हम कमेटी की बात करें तो वो बर्मा कमेटी ने ये प्रावधान दिया आ, कि भाई जो बालिग है उसका उम्र 16 वर्ष आ, कर दिया जाए आ, स्पेशल केसेस में, जिस तरीके के निर्भया का केस हुआ उसमें 18 नहीं किया जाए, और भी कुछ कुछ बातें वहाँ पे बताई। तो बर्मा कमेटी एक अस्थायी कमेटी थी, यानी कि बर्मा कमेटी एक तदर्थ कमेटी थी, टेम्प्रोरी कमेटी थी, इसको ध्यान में आप रखेंगे, एक स्पेशल केस के लिए इसको अडॉप्ट किया। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे कमिटीज है जो स्पेशल चीज़ों के लिए बनाई जाती है और फिर वो उसको भंग कर दिया जाता है। अब बात आती है अस्थायी समिति के बारे में, स्टैंडिंग कमेटी के बारे में। क्वेश्चन एग्जाम का तो सिंपल यही पूछ लेगा, इनमें से कौन अस्थायी कमेटी है, इनमें से कौन स्टैंडिंग कमेटी है। चार ऑप्शन बनाएंगे और चार ऑप्शन में से कोई एक यहाँ पे ध्यान रखिएगा, या तो लोक लेखा समिति एक ऑप्शन दे देगा, बाकी तीन दूसरे ऑप्शन दे देंगे, या तो प्राकलन समिति दे देंगे, बाकी तीन कोई और दे देंगे, या सरकारी उपक्रम समिति देंगे, बाकी और कोई और दे देंगे। पॉइंट समझिएगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको स्टैंडिंग कमेटी ऑप्शन दे दे कि कौन इसमें स्टैंडिंग कमेटी नहीं है। क्वेश्चन देखिएगा, इनमें से कौन अस्थायी समिति नहीं है, ठीक है, ये ऑप्शन दे देगा, तीन ऑप्शन बनाएंगे, चौथा ऑप्शन में बता देंगे इनमें से सभी या इनमें से कोई नहीं। तो आपको ध्यान में रखिएगा ये अस्थायी समिति है, यानी कि लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति और सरकारी उपक्रम समिति। समझ में आ रहा है ना? चलिए अब हम एक एक करके अस्थायी समिति के बारे में क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन भी देखेंगे और ये होता क्या है वो भी हम देखेंगे। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, ध्यान से आप देखिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है पब्लिक अकाउंट कमेटी, यहाँ पर लिखा हुआ है पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी, हिंदी में भी लिखा हुआ है लोक लेखा समिति, सरकारी उपक्रम समिति और प्राकलन समिति, एस्टिमेट कमेटी, हिंदी में भी लिखा हुआ है, इस बात को समझिएगा। क्वेश्चन क्या बनता है वो मैं बता दूं और उसके बाद फिर पढ़ाना शुरू करूं तो आप देखिएगा यहां से क्वेश्चन बने हैं सरकारी उपक्रम समिति से कि कौन ऐसा कमेटी है जिसके सारे मेंबर लोकसभा से होते हैं, तो सरकारी उपक्रम समिति देखिए सारे मेंबर लोकसभा से होते हैं। पॉइंट यहाँ पर बना सरकारी कौन ऐसा कमेटी है जिसमें सबसे ज्यादा मेंबर होते हैं, सरकारी उपक्रम कमेटी, इसमें तीस मेंबर होते हैं। कौन ऐसा कमेटी है जिसमें जो मेंबर की संख्या है, या फिर कोई कमेटी दे देगा कि एस्टिमेट कमेटी में मेंबर की संख्या कितने होते हैं, तो बाईस होते हैं। ऐसा क्वेश्चन बना है, आप जानते हैं। जो अस्थायी समिति होती है वो कितने वर्षों के लिए होती है, तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि एक एक वर्ष के लिए अस्थायी समिति है। तो ये जो क्वेश्चन जो मैंने फॉर्म किया है ये एग्जाम का क्वेश्चन है। अगर आप में से कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा रहा है तो आपको ये क्वेश्चन जरूर दिखेगा, सौ प्रतिशत दिखेगा। अब हम थोड़ा सा एक एक कमेटी के बारे में बात कर लेते हैं और फिर उसी समय फिर एग्जाम के क्वेश्चन के बारे में हम लोग बात करते हुए आपसे चलेंगे। तो एक एक कमेटी करके बात हम लोग करते हैं। देखिए सबसे पहले पब्लिक अकाउंट कमेटी, लोक लेखा समिति, हमने इसी को टेबल में सजा लिया है, आप लोग भी इसको टेबल में सजा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। पब्लिक अकाउंट कमेटी में मेंबर कितने हैं, बाईस। पब्लिक अकाउंट कमेटी में मेंबर बाईस है। इसमें आप ध्यान देने वाली बात क्या है कि पंद्रह मेंबर लोकसभा से और सात मेंबर राज्यसभा से है। इसमें इस बात को ध्यान में रखिएगा। जबकि जब हम बात करते हैं पब्लिक अंडरटेकिंग यानी सरकारी उपक्रम समिति का, यह है लोक लेखा समिति और यह है पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी, इसकी बात करते हैं तो इसमें मेंबर होते हैं तीस, थर्टी, और सारे के सारे मेंबर लोकसभा से होते हैं। और इसलिए ये एग्जाम का क्वेश्चन है, वीवीआई है, एमवीवीआई है, पता नहीं क्या क्या है, इसको एकदम ध्यान में रख लो बेटा, एकदम ध्यान में रख लो। यहां से क्वेश्चन आते हैं, एक नहीं एक सौ बार आए हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाते हैं तो आपको कमेटी से ये क्वेश्चन दिख जाएंगे, दिखेंगे। चलो उसके बाद हम लोग बात करते हैं एस्टिमेट कमेटी, प्राकलन समिति। प्राकलन समिति में कितने मेंबर है, बाईस, ट्वेंटी टू मेंबर है प्राकलन समिति में। यहां भी आप देखेंगे पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से। ये बात आपको दिखाई दे रहा है कि पंद्रह लोकसभा से है और सात कहां से है, राज्यसभा से। ये दिख रहा है ना।
चलिए अब हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि लोकसभा से पंद्रह और राज्यसभा से सात, इसको आप रट्टा मान लीजिए किसी भी तरीके से, ठीक है ना। रट्टा नहीं मारिए, इसको ऐसे समझिए कि लोकसभा में ज़्यादा मेंबर होते हैं तो वहाँ पर भी ज़्यादा मेंबर है, राज्यसभा में कम मेंबर होते हैं तो यहाँ पर भी कम मेंबर है, ठीक है। चलिए आगे बात करें कि इसके पीरियड क्या होते हैं। तो देखो यहाँ पे मैंने एक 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 साल लिख दिया है तीनों पे, आपको दिख रहा होगा एक साल यहाँ पे लिखा है मैंने, यहाँ पर भी मैंने एक साल लिखा है और यहाँ पर भी मैंने एक साल लिखा है, आप ये दिख रहे हैं। पॉइंट यहाँ पर यह है कि जो अस्थाई समिति होती है उसका एक साल का टेन्योर ही होता है, और ये बात अपने कॉपी में नोट कर लो किसी भी तरीके से नोट करके। अस्थाई समिति का टेन्योर कितने समय के लिए होता है? एक साल के लिए। तो फिर आप बोलेंगे कि सर ये तो अस्थाई समिति है और आप कहते हैं कि एक साल के लिए होता है, तो ये कैसे हो गया? तो हम ये कहेंगे कि एक साल के लिए होता है, एक साल में भंग होता है और फिर नया चुनाव हो जाता है, समिति बना रहेगा, नया मेंबर के लिए चुनाव होता है। तो ये मेंबर के लिए टेन्योर एक साल के लिए, समिति तो अस्थाई है, मेरी बात समझ लीजिए, समिति तो अस्थाई है, मेंबर के लिए एक साल टेन्योर है, दोबारा भी चुना जा सकता है वही मेंबर, इसमें कोई बात नहीं है, ध्यान में आप रखने की चीज है। तो ये एक साल का टेन्योर है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और एक साल के बाद ये नए मेंबर के रूप में आएंगे, समिति तो परमानेंट है, इस बात को समझिएगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि अस्थायी समिति का समय क्या होता है, टेन्योर, तो एक साल करेंगे, कभी भी अपने दिमाग में मन को नहीं रखेंगे इसको। हाँ, एक साल बाद जब मेंबर नए चुने जाते हैं तो फिर से वहां पर एक साल का टेन्योर शुरू हो जाता है इनका। चलिए, क्या मंत्री इसके सदस्य बन सकते हैं? तीनों में लिख दिया नहीं, मंत्री सदस्य नहीं बन सकते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा कि किसी भी कमेटी का मंत्री सदस्य नहीं बन सकते हैं, जो यहाँ पे इस कमेटी की बात कर रहे हैं अस्थायी समितियों में, ठीक है, मंत्री सदस्य नहीं बन सकते हैं। और जो सदस्य बनेंगे वो मंत्री नहीं होंगे। एक कहीं कहीं पे दोनों पार्टी से को सदस्य बनते हैं, कहीं कहीं पे ऑपोजिशन का जो सदस्य होता है वो चेयरपर्सन होता है। इसको भी हम देख लेंगे, थोड़ा सा पहले ये देख लीजिए क्या मंत्री सदस्य बनेंगे, तो मंत्री सदस्य नहीं बनेंगे, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अगला पॉइंट है कि चेयरपर्सन कौन होगा, चेयरपर्सन कौन होगा और कौन इसे अपॉइंट करेगा। दो बातें, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि चेयरपर्सन जो कमिटीज होती है उसके चेयरपर्सन को कौन अपॉइंट करते हैं, तो उसके चेयरपर्सन को लोकसभा के स्पीकर अपॉइंट करते हैं। तो chairperson appointed by speaker of Lok Sabha, यानी कि जो अध्यक्ष होते हैं समिति के उसको लोकसभा के अध्यक्ष जो है ना क्या करते हैं, नियुक्त करते हैं। यहाँ पे लिख दिया मैंने चेयरपर्सन अपॉइंटेड बाय स्पीकर, यानी कि लोकसभा के अध्यक्ष जो होते हैं ना वो समिति के अध्यक्ष को क्या करते हैं, नियुक्त करते हैं। मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, इंग्लिश वाला बच्चा बिल्कुल परेशान नहीं, हिंदी वाला बच्चा बिल्कुल परेशान नहीं होना, और ये मत कहना कि सर हिंदी में है और इंग्लिश में है। चलिए, तो लोक लेखा समिति का जो चेयरपर्सन होते हैं वो अपोजिशन पार्टी से होते हैं, विपक्षी होते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, तो मैं यहाँ पे लिख दूं विपक्षी होते हैं, विपक्षी, विपक्ष के होते हैं। लोक लेखा समिति के जो चेयरपर्सन होते हैं वो क्या होते हैं? विपक्ष होंगे। अभी शायद अधीर रंजन चौधरी है यहाँ पे, शायद अधीर रंजन चौधरी, इसको एक बार कंफर्म कर लीजिएगा जो मैंने नाम बताया है, एकदम कंफर्म कीजिएगा। तो बिलोंग टू अपोजिशन पार्टी, ये क्वेश्चन एग्जाम में इतना बार पूछा है जिसका कोई हिसाब नहीं कि लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो विपक्ष के होते हैं, विपक्षी पार्टी होते हैं। सरकारी उपक्रम समिति के जो चेयरपर्सन होते हैं वो कौन होते हैं? तो रूलिंग पार्टीज होते हैं, जैसे अभी भाजपा के होंगे इसके चेयरपर्सन, ठीक है, फ्रॉम द रूलिंग पार्टी। और एस्टिमेट कमेटी के चेयरपर्सन लोकसभा से होते हैं, सिर्फ इसके चेयरपर्सन लोकसभा से ही होंगे, ये बात यहाँ पे लिखा हुआ है, ओनली लोकसभा, यानी ये लोकसभा राज्यसभा कहीं से भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ लोकसभा से होंगे, ये बात आप ध्यान में आप रखेंगे। तो लोक लेखा समिति से चेयरपर्सन को लेकर के क्वेश्चन पूछा है कि बहुत बार पूछा है कि लोक लेखा समिति के चेयरपर्सन कौन होते हैं, तो विपक्षी होते हैं। अभी अधीर रंजन चौधरी है, इसको हम मैंने कहा है कि आप एक बार क्रॉस चेक करेंगे किसी भी हाल में, ठीक है। चलिए, वर्क क्या है, वर्क से क्वेश्चन बहुत बार पूछते हैं, बहुत बार पूछते हैं, खास करके पब्लिक अंडरटेकिंग से बहुत बार क्वेश्चन पूछा है, इसका वर्क क्या है। देखिए लोक लेखा समिति के भी वर्क से क्वेश्चन पूछे हैं। वर्क क्या है, तो इसका काम है सीएजी के रिपोर्ट को जांचना, the annual audit report of CAG, इसको एग्जामिन करेगा। यहां पे मैंने लिख दिया पहले ही एग्जामिन, एग्जामिन का मतलब होता है जांचना। इंग्लिश हिंदी वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, मैं हिंदी में बोल रहा हूं बहुत अच्छे तरीके से। काम क्या है, तो पब्लिक अकाउंट कमेटी का काम है सीएजी की रिपोर्ट को जांचना। सीएजी की रिपोर्ट को क्या करना, जांचना। यहां पर देखो मैंने सीएजी लिखा है, तो सीएजी की रिपोर्ट को जांचना, यह काम किसका है, पब्लिक अकाउंट कमेटी का। एक हो गया। दूसरा पॉइंट यहां पर यह है कि पब्लिक अंडर जो अंडरटेकिंग कमेटी है, सरकारी उपक्रम समिति, इसका काम क्या है, तो इसका काम है estimate including in the budget and suggest the economy in public expenditure, यानी कि ये बजट को एग्जामिन करता है, बजट के खर्चे को एग्जामिन करता है और सजेस्ट करता है, यानी कि ये सजेस्ट करेगा, क्या सजेशन देगा कि आप खर्चे को कम करें। तो यहाँ पे पॉइंट यहीं पे है कि suggest economies in public expenditure, जो पब्लिक एक्सपेंडिचर में जो खर्चे हैं उसको कम करने का, उसके ऊपर ध्यान देने के लिए ये सजेस्ट करते हैं, बजट को एग्जामिन करते हैं, बजट के पॉइंट्स को एग्जामिन करते हैं, सरकारी उपक्रम समिति के पॉइंट है यहां पर ये। चलिए अब अगला है, तीसरा कमेटी है प्राकलन समिति। प्राकलन समिति का काम क्या है, तो प्राकलन समिति का काम है कि जितने भी पब्लिक अंडरटेकिंग कंपनीज है, जितने भी पीएसयू है, जितने भी पब्लिक अंडरटेकिंग कंपनीज है, सरकारी कंपनीज को बोलते हैं, सरकारी कंपनी, या फिर जितने भी सरकारी चीजें हैं उसके जो रिपोर्ट्स हैं उसको जांचना है इसका काम, ठीक है। प्राकलन समिति का काम है, एस्टिमेट कमेटी का काम है, सरकारी कंपनियों के या सरकारी जितने भी खर्चे हैं ये उसके अकाउंट्स है उसको क्या करेगा, एग्जामिन करेगा, उसको जांचेगा।
तो यहाँ पे हमने मुख्य रूप से तीन कमेटी लिया है, इसलिए तीन कमेटी लिया है क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन इसी तीनों कमेटी से बनते हैं और वो बन भी जाते हैं, ठीक है। पहला हमने क्या लिखा, लोकलेखा समिति। लोकलेखा समिति बना होता है बाईस मेंबर होते हैं, पंद्रह लोकसभा से, सात राज्यसभा से, एक साल का टेन्योर होता है, मंत्री इसका सदस्य नहीं बन सकता है, ऑपोजिशन पार्टी का जो लीडर होता है वो इसके अध्यक्ष होंगे और ये सीएजी की रिपोर्ट को जांचेगा। उसके बाद दूसरा है पब्लिक अंडरटेकिंग यानी कि सरकारी उपक्रम समिति, तीस सदस्य होते हैं, तीसों लोकसभा से होते हैं, एमवीवीआई है, कई बार क्वेश्चन पूछा है, और एक साल इसका भी टेन्योर है, मंत्री इसके भी सदस्य नहीं बन सकते हैं, रूलिंग पार्टी इसका अध्यक्ष होता है, रूलिंग पार्टी के मेंबर इसके अध्यक्ष होते हैं और ये बजट को एक बार जांचता है, उसके ऊपर में अपनी सजेशन देता है खर्चों को कम ज्यादा करने के लिए। प्राकलन समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा से, सात राज्यसभा से होते हैं, एक साल इनका भी टेन्योर है, कोई मंत्री इसका सदस्य नहीं बनेगा, मंत्री इसका मेंबर नहीं बनेगा, लोकसभा से केवल इसके सदस्य बनते हैं और रिपोर्ट को जांचना है, पब्लिक अंडरटेकिंग के कंपनियों के रिपोर्ट को जांचना है, उसके अकाउंट्स को देखना है। ये हमारा समिति की बात हो गई। यहाँ समितियों से जितने भी एग्जाम के क्वेश्चन बनेंगे ये आपके सारे के सारे सॉल्व हो जाएंगे, कोई भी छूटेगा नहीं, आप इस बात को ध्यान में रखिएगा। तदर्थ समिति के बारे में हमने पहले आपसे बात कर लिया है। तो thank you, thank you very much.